Hello, good morning everyone. चलिए दोस्तों, तो हम थे Mergers, एक्विजिशंस और Restructuring के बारे में पढ़ रहे थे। हमने इस चैप्टर को जब पढ़ना शुरू किया था तो हमने यहां पर दो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स सेट किए थे। हमने देखा था कि हम जो यहां पर एएफएम में पढ़ने वाले हैं वो डील होने के बाद या डील के पहले की बातें, डील के पहले की बातें कि आखिर दोनों पार्टीज के बीच में किस तरीके के नेगोशिएशंस होते हैं, किस तरीके से वो अपना अपना पक्ष इवैल्यूएट करते हैं कि हमें कितना फायदा और उन्हें कितना फायदा, राइट। दोस्तों हमने देखा था कि हमें यहां पर दो टास्क अकम्प्लिश करनी है। सबसे पहला कि अगर हमें स्वैप रेशियो किसी ने प्रपोज किया हो, सपोज करो एक इन्वेस्टमेंट बैंकर ने एक स्वैप रेशियो प्रपोज किया कि आप दोनों कंपनीज इस स्वैप रेशियो पर डीलिंग कर लें, तो दोनों कंपनीज क्या चाहेंगी, ये पता करना चाहेंगी कि आखिर हमारा कितना फायदा या फिर नुकसान है, गेन या लॉस है, राइट। और फिर दूसरा एक और हमने यहां पर सीखा था कि अगर हमें खुद खुद को ही स्वैप रेशियो अराइव करना हो, यानी सपोज करें हम खुद ही एक इन्वेस्टमेंट बैंकर हैं और हम दोनों कंपनीज के लिए एक fair, justifiable, equitable swap ratio पता करना चाहते हैं, तो वो आखिर हम कैसे करेंगे, राइट। या फिर मिनिमम स्वैप रेशियो फिर मैक्सिमम स्वैप रेशियो, राइट। दोस्तों इसको पढ़ने से पहले हमने कहा क्यों ना पहले थोड़े से बेसिक कॉन्सेप्ट्स हम ब्रश अप कर ले, जिसमें हमने देखा था कि ईपीएस का फॉर्मूला हम जानते हैं। हमने देखा था कि पोस्ट मर्जर ईपीएस आखिर कैसे कैलकुलेट होता है, right. So post merger EPS के लिए हम क्या करेंगे, दोनों कंपनीज की अर्निंग्स को ऐड करेंगे, प्लस अगर कुछ सिनर्जी हुई तो हम उसे भी ऐड करेंगे। और हमने देखा है कि नॉर्मली रियल लाइफ में सिनर्जीज दिखेंगी तभी दो कंपनीज आगे बढ़ेंगी, राइट। दोस्तों फिर इसके बाद हमने देखा था swap ratio, right. Swap ratio is also known as exchange ratio, है ना। स्वैप रेशियो का मीनिंग क्या होता है, अक्वायरर के वन शेयर के बदले में या फिर टारगेट के वन शेयर के बदले में आखिर एक्वायरर अपने कितने शेयर देगा, that is called as swap ratio, right. दोस्तों स्वैप रेशियो जो भी हो, सपोज करो 0.55 है स्वैप रेशियो, वो अप्लाई किस पर किया जाता है, अक्वायरर के नंबर ऑफ शेयर्स पर या टारगेट के नंबर, टारगेट के नंबर ऑफ शेयर्स पर अप्लाई किया जाता है स्वैप रेशियो है। बहुत बेसिक बेसिक बात है, लेकिन एग्जाम में सब ध्यान रखनी पड़ती है, क्योंकि ऐसी सारी गलतियां मैं अपनी आंखों से देख चुका हूं जो स्टूडेंट्स कर लेते हैं और ये कहते हैं कि ये सिली मिस्टेक है, लेकिन ये ब्लंडर मिस्टेक है, उससे आगे का सारा कैलकुलेशन चेंज हो जाता है, राइट। दोस्तों हमने देखा था कि स्वैप रेशियो को पढ़ने का भी तरीका है, मतलब टू इस टू थ्री और थ्री इस टू टू दोनों में बहुत जमीन आसमान का अंतर है, राइट। इसमें इस टू के साइन को क्या पढ़ लेना है हमें exam for, so three for two, three shares for every two shares of target, right.
इसके बाद हमने यहाँ पर देखा था, हम्म, कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल से हमने शुरुआत कर दी थी, जिसमें हमने मिकी डोनाल्ड की एग्जाम्पल लिया था। मिकी की कंपनी की हमने कमाई ली थी 1 लाख, डोनाल्ड की ली थी 40,000, नंबर ऑफ शेयर्स थे 10,000, 8,000। इस तरीके से अर्निंग्स आई थी 10 रुपए 5 रुपए, राइट। हमने यहाँ पर देखा कि Mickey company offers swap ratio of कितना, point four is to one. हमें कैलकुलेट करना है गेन या लॉस। बहुत सिंपल सा बेसिक थंब रूल बना लो कि मुझे तो फायदा या नुकसान निकालना है इस ऑफर की वजह से, तो इस ऑफर के पहले मैं क्या था और इस ऑफर को अगर एक्सेप्ट कर लिया तो क्या हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। इस ऑफर के पहले हमारी इनकम थी 10 रुपए 5 रुपए, 10 रुपीज 5 रुपीज। अब ऑफर के बाद क्या कमाई होगी, यानी हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा post merger EPS, right. Post merger EPS के लिए हम दोनों के अर्निंग्स आफ्टर टैक्सेस को कंबाइन कर लेंगे, यानी 1 lakh plus 40,000 divided by 10,000 plus 8,000 into 0.4, क्योंकि टारगेट के हर एक के बदले में 0.4 दिया जाएगा, right. And we got to know कि पोस्ट मर्जर ईपीएस आता है 10.606। Now let's compare it कि एक्वायरर 10.606 अब कमाएगा, जबकि पहले वो कमाता था 10, यानी उसका गेन होगा 0.606, राइट। अगर यही अब हम टारगेट की बात करें तो टारगेट में ध्यान रखना सीधा सीधा कंपैरिजन नहीं होता है। टारगेट ये जो 5 रुपीस कमा रहा है ये उसके अभी 1 एग्जिस्टिंग शेयर पर कमा रहा है, ठीक है। जब वो अपना 1 एग्जिस्टिंग शेयर देगा तो 10.606 की कमाई वाला उसे सिर्फ 0.4 शेयर मिलेगा, यानी जो उसे इक्विवेलेंट या फिर एडजस्टेड कमाई मिलेगी वो तो 4.24 ही मिलेगी, मतलब वो तो नुकसान में है 0.76 के। Is that clear? Okay. ये आता है गेन या लॉस पर शेयर। अगर हमें इसे टोटलिटी में कन्वर्ट करना हो तो नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर देंगे, और जायज सी बात है एग्जिस्टिंग शेयर से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ऊपर जो गेन या लॉस कैलकुलेट हुआ है वो भी पर एग्जिस्टिंग शेयर है, ठीक है। और ये जो गेन या लॉस है टैली हो जाता है। इस केस में ये बिल्कुल जितना यहाँ फायदा है उतना यहाँ नुकसान है। उसके पीछे रीजन है कि अभी सिनर्जी इन अर्निंग्स जीरो है, तो अल्टीमेटली इनका समेशन जीरो ही आना था, और वो तभी आएगा जब एक का जितना प्लस है दूसरे का उतना माइनस है, राइट। हमने देखा कि ये वाला प्रपोजल तो टारगेट कंपनी क्लियर कट सिरे से नकार देगी कि हमें ऐसा वाला प्रपोजल मंजूर नहीं है, राइट। तो हमने कहा ठीक है, फिर कैसा प्रपोजल लाएँ जो कि आपको मंजूर हो। So let's calculate a swap ratio so that EPS of the target company is maintained. कम से कम वो पहले जितना कमा रहे थे अभी भी वो उतना ही कमाए, ठीक है। या फिर let's calculate swap ratio that is based on EPS, ताकि आपका कोई नुकसान ना हो। जो फेयर काम है वो रहा, आप 5 कमाते हो हम 10 कमाते हैं, राइट।
तीन तरीके हमने यहां पर देखे थे। सबसे पहला तो क्योंकि टारगेट कंपनी को अपना ईपीएस मेंटेन करना है, यानी कि यहां पर भी अब टारगेट कंपनी को कितना दिखना चाहिए, फाइव दिखना चाहिए। तो एक तरीका तो यह है कि एडजस्टेड ईपीएस को कितना सेट कर दो, फाइव सेट कर दो और बाकी सारा कैलकुलेशन कर लो। दूसरा तरीका ये है क्योंकि टारगेट कंपनी का जब यहां पर फाइव और फाइव आएगा तो यहां जीरो आएगा, तो जब इनका जीरो आएगा तो वो यहां पर इनका भी जीरो आएगा, तो यहां पर जीरो लाने के लिए ये टेन है तो यहां पर भी टेन होना चाहिए, राइट। यानी पोस्ट मर्जर ईपीएस को कितना सेट कर दो, टेन। दोनों में से कैसा भी कर लो आंसर सेम आएगा, राइट। तो हमने यहां पर एक तरीका देख लिया था कि यूजिंग पोस्ट मर्जर ईपीएस और पोस्ट मर्जर ईपीएस को कितना सेट कर दो, टेन, और पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूला लगा दो, है ना। यहां पर स्वैप रेशियो को एक अननोन वेरिएबल मान लो, सॉल्व कर लो। दूसरा तरीका क्या है कि एडजस्टेड ईपीएस को कितना सेट कर देंगे, फाइव, और एडजस्टेड ईपीएस का फॉर्मूला क्या है, post merger EPS into swap ratio, यही हम कर रहे थे, है ना। तो यहां पर बस हमने स्वैप रेशियो का अननोन वेरिएबल मान लिया and we got the same answer point five point five. और एक तीसरा सबसे आसान तरीका था स्वैप रेशियो का फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है, relevant factor of target company upon relevant factor of acquiring company. Is that clear? Okay. यहां पर रेलेवेंट फैक्टर यानी कोई सा भी फैक्टर, रेलेवेंट फैक्टर पे कोई बंधन नहीं कि यही सिर्फ फैक्टर रेलेवेंट हो सकता है। The two companies may decide, may, may agree to decide exchange ratio based on EPS, may agree to decide their exchange ratio based on their market prices, based on their book value or based on any other fundamental factors, right? So यहां पर relevant factor could be any fundamental factor, right? तो यहां पर दोस्तों हमने देखा था कि EPS of target upon EPS of acquirer and we get the same answer, ठीक है, ओके। यहां पर एक मिनट, हम्म, हम्म, यहां पर दोस्तों हमने पॉइंट फाइव सेम आंसर निकाल लिया था। हाँ जी, इसके बाद हमने कहा यार इस वाले एग्जाम्पल में कुछ अधूरा सा लग रहा है, that is synergy तो है ही नहीं। So we introduce synergy of rupees twenty thousand and earnings and we recalculated entire things, right? जिसकी वजह से हमारा पोस्ट मर्जर ईपीएस अब ट्वेल्व पॉइंट वन टू हो गया, यानी कि अब हमारा एडजस्टेड ईपीएस भी बढ़ जाएगा। और गेन या लॉस निकालेंगे तो अफसोस फिर से अक्वायरर को तो गेन आ रहा है लेकिन टारगेट कंपनी को अभी भी लॉस आ रहा है। मतलब ये जो स्वैप रेशियो है ना पॉइंट फोर का, ये अभी भी मंजूर नहीं होगा, राइट दोस्तों। पर ये बात हमने जरूर देख ली थी कि जब हम ओवरऑल मतलब दोनों के टोटल गेन को जब एग्रीगेट करेंगे तो वो किससे टैली हो जाएगा, सिनर्जी से टैली हो जाएगा, राइट। क्या आप अभी इस बात को लेकर क्लियर है कि सिनर्जी एक जेनेरिक टर्म है और सिनर्जी अर्निंग्स में भी आ सकती है और सिनर्जी मार्केट वैल्यूज में भी आ सकती है, है ना। ये जो अभी मैं एग्जांपल वन आपको रिवाइज करवा रहा हूं, ये था सिनर्जी इन अर्निंग्स की दो कंपनी जुड़ी, उनकी कमाई बढ़ गई। अगर दो कंपनी जुड़ती है और उनकी मार्केट वैल्यूज बढ़ जाती है तो that is called as synergy in market value. क्या सर दोनों एक साथ आ सकते हैं? बिल्कुल आ सकते हैं, क्योंकि जब दो कंपनी की मिलकर अगर कमाई ही बढ़ रही है तो बहुत चांसेस हैं कि दो कंपनी की मिलकर मार्केट वैल्यूज भी तो बढ़ेंगी। Is that clear? क्या सर दोनों में से एक भी आ सकती? जी हाँ, मतलब ऐसा भी हो सकता है कि आपकी अर्निंग तो नहीं बढ़ रही लेकिन फिर भी मार्केट वैल्यूज बढ़ गई है। Is that clear? Okay. Infosys ने एक छोटी सॉफ्टवेयर कंपनी को उठाया, अर्निंग सेम रहेंगी लेकिन क्वालिटी ऑफ अर्निंग्स बढ़ जाने की वजह से पीई रेशियो अब बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से मार्केट वैल्यूज बढ़ सकती है। ठीक है, ओके। हाँ जी, यहां पर हमने देखा था let's calculate three types of swap ratios, जिसमें एक होता है simple swap ratio which is equitable, justifiable और fair swap ratio, maximum and minimum. अगर आपको सिर्फ स्वैप रेशियो कैलकुलेट करने का बोले, सीधे एग्जाम में फॉर्मूला लगाना, आंसर निकालना, राइट। दोस्तों ये जो फेयर स्वैप रेशियो होता है ना, इसकी एक प्रॉपर्टी होती है कि ये दोनों के साथ न्याय करता है, जस्टिस करता है। जो ट्वेंटी थाउजेंड की अर्निंग आ रही है भाई, वो तुम दोनों को मिलकर बांटनी चाहिए, राइट। और जब आप इस स्वैप रेशियो के फॉर्मूला से ये स्वैप रेशियो निकालोगे तो ऐसा ही होएगा, यानी कि जो ओवरऑल सिनर्जी आएंगी वो दोनों में डिस्ट्रीब्यूट होंगी। और हमने ये भी देख लिया था कि कैसे किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हुई है, one lakh is to forty thousand के रेशियो में ऑटोमेटिकली डिस्ट्रीब्यूट हुई, आपको करने की जरूरत नहीं पड़ी, वो तो ऑटोमेटिकली वैसे डिस्ट्रीब्यूट होकर आ गई। ठीक है, यहां पर दोस्तों फिर इसके बाद हमने देखा था let's calculate maximum swap ratio, maximum swap ratio. तो अक्वायरर हद से हद ज्यादा से ज्यादा कितना स्वैप रेशियो देने को तैयार हो जाएगा कि तेरा तुझको अर्पण, यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड की जो पूरी सिनर्जी है, एक काम करो टारगेट वो तुम ही रख लो, राइट। ऐसे केस में हमारी थॉट प्रोसेस क्या हो जाएगी कि मैं हूं अक्वायरर, मेरी पहले कमाई थी टेन, बाद में भी कमाई कितनी हो जाए टेन, ठीक है। तो जो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की कंबाइंड इनकम है उस पर ईपीएस कितना आना चाहिए टेन, यानी नंबर ऑफ शेयर्स कितने आउटस्टैंडिंग होने चाहिए सिक्सटीन थाउजेंड, उसमें से अक्वायरर कहने मेरे कितने हैं ten thousand. Let's issue, let's issue six thousand shares to the target on the base of their eight thousand shares and hence the maximum swap ratio is point seven five. एक और ऑल्टरनेटिव तरीका भी तो था, वो सिंपल क्या था ऑल्टरनेटिव तरीका कि जो सिनर्जी आ रही ना अर्निंग्स में, सारी की सारी टारगेट में जोड़ दो। टारगेट की पहले कमाई कितनी थी? 40,000 प्लस 20,000, 60,000 रुपीज उनकी इनकम ही मान लो, राइट। और उनकी उस 60,000 की इनकम को 8,000 शेयर से डिवाइड करके मान लो कि भाई तुम्हारा ईपीएस ही कितना है 7.5 और हम उसी आधार पर तुम्हें शेयर्स देंगे, यानी सारी कमाई तुम तक ही पहुंच जाएगी, ठीक है। So we got the same answer 0.75। हाँ, इसके बाद क्या कैलकुलेट करना था? Minimum swap ratio. Minimum swap ratio का मतलब होता है कि सारी सिनर्जी अब कौन रख लेगा? एक्वायरर, राइट। अब क्योंकि एक्वायरर सारी सिनर्जी रखेगा, है ना, तो एक्वायरर क्या बोलेगा, मेरी पहले इनकम थी 1 लाख, पूरा 20,000 भी मैं ही रख लूं, 1,20,000 डिवाइडेड बाय मेरे शेयर होल्डर्स 10,000, यानी मुझे पोस्ट मर्जर ईपीएस कितना चाहिए? 12 रुपीस, है ना। 1,20,000 डिवाइडेड बाय 10,000, ठीक है। तो यहां पर 1,60,000 पर हमें ईपीएस रिक्वायर्ड ईपीएस होगा 12। Total number of shares out of which acquirer के कितने बचे हुए शेयर्स किसको इश्यू कर दो, टारगेट को, divided by, and you get the same answer, right, 0.416। एक और दूसरा तरीका इसका क्या था, अपनी अर्निंग में सारी सिनर्जी अपनी ऐड कर लो, 1 लाख अपनी earning plus 20,000, 1,20,000 divided by 10,000 shares, यानी मैं तो भाई 12 रुपए के हिसाब से स्वैप रेशियो डिसाइड करूंगा, मैं मेरी कमाई 12 रुपए मानने वाला हूं, तो तुम्हारी कितनी कमाई है टारगेट? 5, 5 रुपए है, मेरी कमाई मैं कितनी मानूंगा? 12, 5 बाय 12, and you get the same answer, ठीक है, ओके। चलिए दोस्तों, अभी तक ये जो हम एग्जांपल्स देख रहे थे उसमें हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ किस पर था? अर्निंग्स। लेकिन दुनिया में दोस्तों इससे भी ऊपर एक और चीज है, that is wealth, right, wealth maximisation. Wealth maximisation के केस में हमें मार्केट प्राइसेस के लेवल तक जाकर बातें करनी पड़ेंगी, और अर्निंग से उठाकर हमें मार्केट प्राइसेस तक कौन पहुंचा देता है? पीई रेशियो, राइट। यहां पर दोस्तों मैंने पीई रेशियो मिकी कंपनी का सेट किया था 10 और डोनाल्ड कंपनी का सेट किया था 8। अभी आपके मन में डाउट आ सकता है जब हम रिवाइज कर रहे हैं कि सर अगर यहां पर, अ, डोनाल्ड कंपनी का भी पीई रेशियो 10 होता या और कुछ होता तो क्या होता, है ना। ओके, तो अभी के लिए उस डाउट को पेंडिंग छोड़ते हैं। अभी के लिए तो हम जो स्टैंडर्ड एग्जाम्पल है वो कर रहे हैं, ठीक है, है ना। जैसे मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं ना वैसे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, जैसे मैं यहां पर एग्जाम्पल दे रहा हूं ना वैसे ही एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, है ना। बट हाँ, आपकी वो सारी जिज्ञासाएं रहती है ना कि 8 की जगह 10 होता तो क्या होता और अगर 12 होता तो क्या होता, वो हम देख लेंगे, राइट। चलिए लेट्स रिवाइज स्टैंडर्ड एग्जाम्पल। हम्म, यहां पर Mickey company wishes to acquire Donald company, और यहां पर मैंने एक स्टैंडर्ड लाइन लिख दी, assuming PE ratio of acquirer will remain same even after merger, right. दोस्तों ये एक स्टैंडर्ड लाइन है जो कि आपको 10 में से 9 क्वेश्चन में Mergers & Acquisitions में मिलेंगी, देखने को मिलेंगे, राइट।
बहुत सिंपल सी बात है दोस्तों, आज सपोज करो कि हम हैं alpha academy, राइट, है ना, ओके। अगर हमने किसी एक छोटी सी कोचिंग क्लास को जाकर अक्वायर कर लिया, है ना, एंड अज्यूमिंग कि वो छोटी कोचिंग क्लास है, alpha academy बड़ी कोचिंग क्लास है, हमारा ब्रांड नेम है, हम इतने सालों से हैं यहां पर, उसकी इनकम पर लोगों को ट्रस्ट ना कम होगा, हमारी इनकम पर लोगों को ट्रस्ट ज्यादा होगा, रिलायबिलिटी ज्यादा होंगी, राइट। जब हम उसे एक्वायर कर लेंगे तो उसकी अर्निंग हमारी अर्निंग में मिक्स हो जाएगी, लेकिन ट्रस्ट अब लोग हमारा वाला प्लेस करेंगे उस अर्निंग पर, तो हमारा पीई रेशियो ना हिलने वाला नहीं अपनी जगह से, उल्टा उनकी कमाई पर हमारा पीई रेशियो लगना शुरू हो जाएगा। और क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स ऐसा ही होता है, इसलिए मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में ऐसा ही होता है कि जो अक्वायरर का पीई रेशियो है वही आगे कंटिन्यू होगा। ऐसे कुछ एक्सेप्शनल केसेस आते हैं जिसमें कि अक्वायरर का पीई रेशियो चेंज हो जाता है, तो वो अपने आप में एक एक्सेप्शनल केस है, उसको बाद में समझ लेंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, राइट। सिर्फ नंबर चेंज करना, बाकी पूरी प्रोसेस सेम रहेगी, ठीक है। हम्म, हमने देखा था कि लेट्स अगेन कैलकुलेट गेन और लॉस, एक बार स्वैप रेशियो ले लिया point four is to one और एक बार कैश ऑफर ले लिया, राइट। यहां पर भी दोस्तों अपना बेसिक रूल सेम है, हमें गेन या लॉस कैलकुलेट करना है ना, तो हम तो दो ही चीजें कंपेयर करेंगे कि हम इस डील के पहले क्या थे और इस डील के बाद हम क्या से क्या हो गए। तो प्री मर्जर, अब जो हम कंपैरिजन कर ईपीएस का नहीं करेंगे, मार्केट प्राइसेस, यानी हमारी प्री मर्जर मार्केट प्राइसेस क्या हैं और मर्जर के बाद क्या हो जाएंगी, राइट। दोस्तों मर्जर के पहले की मार्केट प्राइसेस तो हमें मालूम ही है, 100 है और 40 है, वो क्वेश्चन में लिखा था ना, हाँ। और मर्जर के बाद वाली मार्केट प्राइसेस कैलकुलेट कर लेते हैं। तो मर्जर के बाद वाली मार्केट प्राइसेस कैलकुलेट करने के हमारे पास कुल मिलाकर दो तरीके। पहला तरीका है कि क्यों ना हम मर्जर के पहले वाला नहीं, मर्जर के बाद वाला वो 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 कैलकुलेट कर ले पहले, ईपीएस, यानी पोस्ट मर्जर ईपीएस कैलकुलेट कर लें और इनटू पी रेशियो, तो पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस आ जाएगी ना। ये आपको कनेक्ट होता है ना formula, P ratio into EPS is equal to market price, बस। तो पोस्ट मर्जर ईपीएस पर जब आप पी रेशियो लगाओगे पोस्ट मर्जर वाला, तो क्या निकल जाएगी, पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस। और पोस्ट मर्जर ईपीएस कैलकुलेट करना बच्चा बच्चा जानता है, 1 lakh plus 40,000 divided by 10,000 plus 8,000 into 0.4, and you get the answer 10.606 into P ratio कितना 10 times, answer is 106.06. Is that clear? Okay. दूसरा एक और तरीका मैंने आपको बताया था कि हम मार्केट कैप के पहले कैलकुलेट कर लेते, पोस्ट मर्जर मार्केट कैप हम पहले कैलकुलेट कर लेते। तो उसके लिए पोस्ट मर्जर मार्केट कैप के लिए जो हमारी कंबाइंड कमाई है वो कितनी है, है ना, 1,40,000, और इस बस कंबाइंड कमाई को मल्टीप्लाई कर दो ना, है ना, EAT into BE ratio into 10 times, तो आपका पोस्ट मर्जर मार्केट कैप कितना आ गया, 14 lakh, right, divided by 13,200 shares and you get the same answer. ठीक है दोस्तों, ये आ जाएगा 106.06 और एक्वायरर के केस में तो अगेन सीधा सीधा कंपैरिजन हो जाएगा और एक्वायरर तो सीधे सीधे फायदे में है, राइट। टारगेट के केस में अगेन हमारा सेम थॉट रहेगा कि टारगेट जब अपना वन शेयर देगा 40 रुपीज वर्थ वाला तो उसे बदले में 0.4 शेयर मिलेगा, एक शेयर की वर्थ होगी 106.06, यानी जो उसको इक्विवेलेंट मार्केट प्राइस मिलेंगी या एडजस्टेड मार्केट प्राइस मिलेंगी वो मिलेंगी 42.42, यानी टारगेट भी यहां पर फायदे में है। Is that clear? दोनों का जो ओवरऑल फायदा आएगा वो 80,000 आएगा और उसके पीछे रीजन हम समझ चुके थे। टारगेट की income 40,000 multiply by difference of 2 times increase in PE ratio on the income of target. Is that clear? हाँ, ओके दोस्तों, ये हमने देख लिया। अब हमने यहां पर एक और ऑफर का इवैल्यूएशन करा and that was cash offer, right? Cash offer के केस में बस एक छोटी सी बात ध्यान रखनी है कि जो भी हम कैश पे कर रहे हैं वो ओवरऑल मार्केट कैप जो अदरवाइज होता 14 लाख होता उसमें से माइनस हो जाएगा, राइट। तो ओवरऑल मार्केट कैप हमारा 14 लाख अदरवाइज होता ही होता अगर दोनों मिलकर इकट्ठे रहते एक्वायरर और टारगेट, लेकिन 45 रुपीस पर शेयर दिए इंटू 8000, 3.6 लाख माइनस हो गया, यानी 10.40 लाख मिला और वो पूरा पूरा 10,000 शेयर्स को बिलोंग करेगा। Is that clear? अब तो शेयर ही नहीं इश्यू होंगे ना। हाँ जी, अब यहां पर अगर हमें गेन या लॉस कैलकुलेट करना है तो 104 हो गई एक्वायरर की प्राइस एज कंपेयर टू 100, 4 का गेन, 40,000 का गेन। टारगेट को कितना कैश पेमेंट मिल रहा है, 45 माइनस 40, 5 इंटू 8,000, 40,000। दोनों का जब गेन ऐड करेंगे तो हमेशा और 100% ऑफ द केसेस में वो ओवरऑल सिनर्जी से टैली होगा ही होगा और उसको होना ही पड़ेगा टैली। Is that clear? आ गई आपको अभी तक की सारी चीजें समझ में? ठीक है, ओके। मन में एक दो जो डाउट थे आपके कि सर वो अगर पीई रेशियो है ना वो आपको एड्रेस कर देता हूं। बहुत सिंपल सी चीज है सर। सपोज करिए यहां पर लिखा रहता कि PE ratio of acquirer will remain same की जगह मान लीजिए ऐसा लिखा रहता PE ratio of acquirer will change to 12 times, 12 times हो जाता तो क्या होता? वैसे 12 टाइम्स पॉसिबल है या इम्पॉसिबल? पॉसिबल है। Can anybody give me reason कि आखिर पीई रेशियो क्यों इंक्रीज होने लगा?
क्योंकि कंपटीशन अब डिक्रीज हो जाएगी। कंपटीशन अगर डिक्रीज हो जाएगी तो बिजनेस में रिस्क कम हो जाएगी, और बिजनेस में रिस्क अगर कम होगी तो फिर लोग उस बिजनेस पर ज्यादा पीई रेशियो भी प्लेस कर सकते हैं ना। नहीं समझे मेरी बात? समझ गए ना? हिंदुस्तान यूनिलीवर, नेस्ले, बहुत ब्रांडेड एस्टेब्लिश्ड कंपनी है। लोगों ने देख लिया 25 साल तक इनकी मार्केट पोजीशन कोई हिला ही नहीं पाया, तो यहाँ तो कितनी सेफ कंपनी, इनकी शेयर खरीदने के लिए तो हम थोड़ा ज्यादा गुना भी दे देंगे तो चलेगा, पैसा डूबने के चांसेस कम हैं, ठीक है। तो वैसे ही जब दो कंपनीज मर्ज होंगी पीवीआर और आइनॉक्स, तो अब उनकी बिजनेस कंटिन्यूटी की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएंगी, बिजनेस रिस्क कम हो जाएंगी, तो लोग ज्यादा गुना पीई रेशियो भी देने को तैयार हो जाएंगे, राइट। तो यहां पर सपोज करो कि 12 टाइम्स लिखा है, ठीक है। हाँ जी, क्या मुझे समझाने की जरूरत है अब कैसे होंगे कैलकुलेशंस? यानी मुझे बोलने की जरूरत ही नहीं कैसे होंगे। सिंपल ये देखो ना, 1 lakh plus forty thousand, one lakh forty thousand into twelve, ये आ गया post merger market cap divided by 13,200 shares, ये आ गई पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस। बस सेम ये पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस आ गई, जो भी आ जाएगी, एडजस्टेड मार्केट प्राइस, गेन या लॉस। हम्म, ठीक है, ओके। सर अगर कैश ऑफर होता तो, तो भी सेम, जो पोस्ट मर्जर अभी आपका मार्केट कैप आ रहा है 12 टाइम्स के हिसाब से, उसमें से माइनस कर दो जितना कैश आपने पे करा, बचा हुआ आपका डिवाइडेड बाय 10,000, मतलब कुछ होना नहीं, बस वो आपकी प्रोसेस सेम रहेगी, नंबर चेंज होगा, ठीक है। Similarly now I really don't need to answer another question की सर अगर सपोज करो कि ये चेंज होकर 9 हो जाता तो क्या होता? सेम। अब मुझे नहीं मालूम है कि सिनर्जी यहां पर आएगी या नहीं आएगी, मुझे लगता है कि यहां पर नेगेटिव सिनर्जी आ जाएगी। अगर ये 9 हो जाएगा तो नेगेटिव सिनर्जी आ जाएगी, क्योंकि टारगेट का तो 8 की बजाय 9 हो जाएगा, लेकिन एक्वायरर का 10 की बजाय 9 हो जाएगा, तो एक्वायरर की इनकम तो ज्यादा है ना, उस ज्यादा इनकम पर एक गुना का नुकसान होगा और कम इनकम पर एक गुना का फायदा होगा, तो भी नेट नेट नुकसान ही होगा, तो नेगेटिव सिनर्जी आएंगी। मतलब हम उसका इवैल्यूएशन तो करेंगे, लेकिन नेगेटिव सिनर्जी में Mergers & Acquisitions करेंगे ही कौन? Is that clear? तो इसलिए नॉर्मली ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं आते, मतलब that doesn't make any sense ना, ऑफर ही इवैल्यूएट करने का मतलब नहीं होता है। तो इसलिए नॉर्मली पॉजिटिव सिनर्जी वाले ही क्वेश्चंस आते हैं। मतलब आज तक का इतिहास गवाह है, उन्होंने नेगेटिव सिनर्जी के क्वेश्चंस नहीं पूछे, बिकॉज दैट विल सी कि यार क्या करवा रहे हो, वैल्यूएशन ही क्यों करवा रहे हो, राइट? ओके। हम्म, एक और क्वेश्चन सर, मान लीजिए यहां पर 8 की जगह अगर इसका भी 10 होता तो, मुझे आंसर करने की जरूरत ही नहीं है। क्या अब सिनर्जी आती?
नहीं आती, बस तो नहीं आती तो नहीं आती। यानी इसका सरल शब्दों में मतलब है कि जब आप ओवरऑल गेन या लॉस का इवैल्यूएशन करते तो यहां पर जो फाइनल नंबर आता ना ओवरऑल, वो क्या आता? जीरो। अब ऐसा हो सकता है कि यहां पर भी जीरो, यहां पर भी जीरो आता, या फिर ऐसा हो सकता है कि यहां प्लस आता तो यहां माइनस होता, या vice versa, whatever is that clear, है ना। बट नॉर्मली इस तरीके का भी क्वेश्चन आईसीएआई नहीं पूछता है, because that again doesn't make any sense कि यार मतलब फिर कर क्यों रहे हो आप मर्जर, राइट। ऐसा लगना चाहिए ना कि यार मर्जर हो रहा है तो कुछ तो हो रहा है और उसका डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, ठीक है, ओके। दोस्तों ये सारी चीजें हमने यहां तक अभी तक समझ ली थी, राइट। अब आगे हमने देखा कि इस पर्टिकुलर स्वैप रेशियो में डोनाल्ड का फायदा तो हो रहा है, लेकिन इंसान अपने सुख से तो कम सुखी होता है, दूसरे के सुख से ज्यादा दुखी होता है। तो यहां पर डोनाल्ड कंपनी ने बोला नहीं, ये नहीं चलेगा स्वैप रेशियो। ये जो आपने प्रपोज किया है ना स्वैप रेशियो कितने का, point four is to one हमें नहीं चलेगा। इन्वेस्टमेंट बैंकर ने समझाया भी कि आपका फायदा तो है, आप देखिए ना, नहीं उसका ज्यादा फायदा है ना, तो ये स्वैप रेशियो नहीं चलेगा। तो अब यहां पर वापस से हम इसी एग्जाम्पल नंबर टू में तीन स्वैप रेशियोज कैलकुलेट कर रहे हैं, equitable swap ratio, maximum swap ratio और minimum swap ratio. Is that clear? चलिए दोस्तों, तो इसी एग्जाम्पल नंबर टू को अब हम आगे बढ़ाने जा रहे हैं। In comprehensive example number two, let's calculate all three types of swap ratios. यानी कि एक इक्विटेबल स्वैप रेशियो हम यहां पर कैलकुलेट कर देंगे। और अब आप एक बात बताइए दोस्तों कि यहां पर जो स्वैप रेशियो अब हम कैलकुलेट करेंगे एग्जाम्पल नंबर टू में, वो बेस्ड ऑन मार्केट प्राइस होगा। Is that clear? क्योंकि मार्केट प्राइस सुपीरियर है या ईपीएस सुपीरियर है? मार्केट प्राइस सुपीरियर है दोस्तों, है ना। ये एक्सप्लेन करने की जरूरत है that why market prices are supreme.
नहीं, क्योंकि यार मार्केट प्राइस जो होती है ना उसके अंदर आपकी अर्निंग्स तो फैक्टर इन हो ही जाती है, मतलब शेयर का भाव अल्टीमेटली आपकी कमाई पर तो डिपेंडेंट होता ही होता है और दूसरे और दस फैक्टर पर डिपेंडेंट होता है। तो market price is a very comprehensive number that incorporates everything. अगर आपकी कंपनी का मैनेजमेंट फ्रॉड है ना, रिफ्लेक्ट होगा आपकी मार्केट प्राइसेस पर। अगर आपकी कंपनी का बिजनेस मॉडल खराब है, घटिया है, रिफ्लेक्ट होगा मार्केट प्राइस पर। अगर आपकी अर्निंग कम है, रिफ्लेक्ट होगा मार्केट प्राइस में। मतलब market price is a number that reflects everything, ठीक है, ओके। तो वो सुप्रीम नंबर है। तो क्वेश्चन में जब मार्केट प्राइसेस अवेलेबल हो तो फिर हम अर्निंग्स को कहां से नहीं डालते हैं। मैक्सिमम स्वैप रेशियो और मिनिमम स्वैप रेशियो। चलिए दोस्तों इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो ऐसा करने से ना हमारे दो कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल्स हो जाएंगे, फिर अपन ना इस पर बेस्ड क्वेश्चंस करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, ताकि आपको वो फील आ जाए कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं, है ना। फिर उसके बाद एग्जाम्पल नंबर थ्री करेंगे। चलिए, तो हम कर रहे हैं calculation of swap ratio based on market price. कुछ नहीं करना है दोस्तों, फॉर्मूला लिखना है, डेटा डालना है, आंसर निकालना है। सो स्वैप रेशियो का फॉर्मूला यूं तो होता है relevant factor of target upon relevant factor of acquirer, but this time relevant factor is market price. So market price of target upon market price of acquirer. ये बहुत स्कोरिंग चैप्टर है दोस्तों। हम्म, तो टारगेट का मार्केट प्राइस है फोर्टी रुपीज और एक्वायरर का है हंड्रेड। तो यहां पर स्वैप रेशियो आता है कितना, पॉइंट फोर जीरो। अरे ये तो वही आ गया जो प्रपोज्ड स्वैप रेशियो था। तो उसमें तो टारगेट आनाकानी कर रहा था कि मेरी तो, मेरी तो कमाई, मतलब मेरा तो फायदा कम हो रहा है, उनका तो फायदा ज्यादा हो रहा है। अब इन्वेस्टमेंट बैंकर जाकर कन्विंस करेगा टारगेट को कि तुम अपनी साइज भी तो देखो, तुम छोटी साइज की कंपनी और वो बड़ी साइज की कंपनी। अभी इंफोसिस जैसी कंपनी एक छोटी कंपनी को अक्वायर करेगी तो जो भी फायदा होगा उसमें इंफोसिस बोलेगी ना यार हम इंफोसिस से हम ज्यादा रखेंगे, ठीक है। तो यहां पर अगर आप देखोगे भी ना तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सिनर्जी हो रहा है यहां पर, ये हो रहा है ना यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सिनर्जी, ये है I guess, है ना। ये मुझे फेयर जैसा लग रहा है। कैसे हम इसे पता कर पाएंगे कि ये फेयर जैसा है या नहीं? मार्केट जो इनके कैपिटलाइजेशंस हैं, इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन, मार्केट प्राइसेस नहीं दोस्तों, मार्केट कैप ओवरऑल है ना, क्योंकि ये, ये जो नंबर है पर शेयर नहीं है, ये टोटल वाला नंबर है। तो आपको मालूम है मिक्की कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना था? 10 लाख रुपीस था, 100 रुपए का एक शेयर इंटू 10,000 शेयर्स। और इनका मार्केट कैप याद है आपको कितना था? 3,20,000, है ना, 40 रुपए पर शेयर था इनका भाव शायद, इंटू 8,000 शेयर्स, है ना। और जरा देखो आप, ये जो 80,000 रुपीस हैं क्या इस ही रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं? 80,000 को आप डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हो इस रेशियो में, करके बताओ कैसे करोगे? 80,000 इंटू 10 डिवाइडेड बाय 13.2 कितना आ रहा है, है ना? तो हम जाकर अब टारगेट कंपनी को कन्विंस कर सकते हैं ना कि यार अपनी साइज के हिसाब से बात करो आप, भले ही वो उनका ओवरऑल गेन ज्यादा आ रहा है पर उनके शेयर होल्डर भी ज्यादा है, वो कंपनी का साइज ही बड़ा है, ठीक है, और आपका साइज छोटा है, आपके नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स भी कम है, तो आपके लिए इतना जस्टिफिएबल है मतलब, राइट। और थोड़ा बहुत नेगोशिएशन पर ठीक है, थोड़ी और प्रीमियम दे देंगे, है ना। इज दैट क्लियर? कुछ पूछना चाह रहे हो? नहीं? ओके चलिए, क्या क्लियर है सबको, है ना? तो आप उस सिचुएशन के लिए भी प्रिपेयर्ड हो कि अगर अभी टारगेट कंपनी कह देती कि नहीं हमारा तो कम है और उनका फायदा ज्यादा है, तो यू कैन कन्विंस देम। और यही तो स्किल्स लगती है कि इन्वेस्टमेंट बैंकर को कि दोनों कंपनी को कन्विंस करना पड़ता है कि दोनों ही विन विन सिचुएशन में, ना आपके साथ गलत हो रहा है ना आपके साथ गलत हो रहा है, राइट। तो दोस्तों ये तो हमने सॉल्व कर लिया कौन सा जस्टिफिएबल या फिर फेयर स्वैप रेशियो, है ना। सेकंड कैलकुलेशन हम कौन सा कर रहे हैं? Maximum. So calculation of maximum swap ratio. आप लोगों में भी टैलेंट तो दोस्तों खूब है, क्यों ना आपको मौका दिया जाए। हम्म, आपके पास दोस्तों 30 सेकंड का वक्त है मैक्सिमम स्वैप रेशियो निकालने के लिए।
हम्म, आंसर पॉइंट वन पॉइंट टू, नहीं नहीं, वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव। हम्म, तो देखिए हम इसे कैसे सोचना है। चलो एक साथ शुरू करते हैं, है ना। क्या कैलकुलेट करना है, रिपीट करें please. Maximum swap ratio. Maximum swap ratio calculate करते वक्त आप अपने आप को टारगेट कंपनी मानेंगे या एक्वायरर? एक्वायरर, एक्वायरर, एक्वायरर मान लो, कोई दिक्कत नहीं, एक्वायरर से सोचना आसान होगा। एक्वायरर हो और आपको यह निकालना है कि मैं हद से हद सामने वाली कंपनी को कितना दे सकता हूं। तो हमारी सोच क्या हो जाएगी, पॉइंट फाइव आ रहा है, answer is the correct answer. तो हमारी सोच सिंपल क्या हो जाएगी, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे है मेरा, यानी जितना सारा गेन हो रहा है, एक काम करो, टारगेट तुम ही ले जाओ, हमें उसी हाल में छोड़ दो जिस हाल में हम पहले थे। और यहां पर क्योंकि अब हम मैक्सिमम स्वैप रेशियो जो निकाल रहे हैं वो अब हम ईपीएस को मद्देनजर रखते हुए निकालेंगे या मार्केट प्राइसेस को मद्देनजर रखते हुए? मार्केट प्राइसेस को मद्देनजर रखते हुए निकालेंगे। तो आप सभी एक्वायरर कंपनी के शेयर होल्डर्स बोले कि आपकी अभी मार्केट प्राइस क्या है, हंड्रेड है market price. Post merger market prices भी आपको फिर क्या चाहिए, हंड्रेड। अगर हंड्रेड ही रह जाती मर्जर के बाद भी मार्केट प्राइस तो आप लोगों का तो कोई फायदा होना नहीं है। Is that clear, है ना? ओके। और हंड्रेड रह जावे मार्केट प्राइसेस, उसके लिए फिर उन्हें कितने शेयर देने पड़ेंगे, ठीक है, ये सब हमें निकालना है। तो दोस्तों पोस्ट मर्जर मार्केट कैप तो हमें पहले से ही पता है fourteen lakh. Post merger market cap तो ऐसे ही निकल जाएगा ना, ये जो हमने वन लाख देखा और जो फोर्टी थाउजेंड देखा, ये मिलकर कितना हो जाएगा वन लाख फोर्टी थाउजेंड। और पीई रेशियो कितना है टेन टाइम्स, यानी पोस्ट मर्जर मार्केट कैप होगा फोर्टीन लैक्स, है ना। पोस्ट मर्जर मार्केट कैप होगा फोर्टीन लैक्स।
Post merger market price क्या चाहिए? हंड्रेड, यानी हंड्रेड से अगर हम इसे डिवाइड कर लेंगे तो एक शेयर का भाव हमें सौ रुपए चाहिए, और कुल कंपनी का मार्केट कैप कितना चाहिए? फोर्टीन लैक्स। यानी बोलो ना, नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग कितने होने चाहिए? फोर्टीन थाउजेंड। उसमें से हमारे खुद के अभी हैं कितने? अक्वायरर के टेन थाउजेंड। कितने शेयर इश्यू कर सकते हैं? फोर थाउजेंड। उनके अभी हैं कितने? एट थाउजेंड। कितना बनेगा swap ratio? Point five is to one is the maximum swap ratio that we can offer them. क्योंकि अगर खबरदार जो इससे ज्यादा ऑफर करा तो उनको ज्यादा शेयर चले जाएंगे और मार्केट प्राइसेस हंड्रेड से भी कम आ जाएंगे और आप लोग अक्वायरर नुकसान में आ जाएंगे, तो आप ऐसी डील मंजूर ही नहीं करेंगे। So maximum swap ratio, the correct answer is point five. ठीक है, क्या मैंने कोई नई प्रोसेस से सॉल्व करवाया? सेम प्रोसेस है हमारी, बस यहां पर मार्केट प्राइसेस को सेट कर दिया। Is that clear? Okay, चलिए, तो यहां पर स्टेटमेंट बनाएंगे ना, एक स्टेटमेंट जैसा बना लेंगे जिसमें यहां पर पर्टिकुलर्स लिखेंगे और यहां पर अमाउंट का कॉलम बना लेंगे। हम्म, क्या लिखूं सबसे पहले, अब आप बता दो। पोस्ट मर्जर मार्केट कैप है ना, तो पोस्ट मर्जर मार्केट कैप तो बिल्कुल क्लियर है कि चाहे जो हो जाए स्वैप रेशियो, वन लाख की कमाई एक्वायरर की है, फोर्टी थाउजेंड की कमाई टारगेट की है, ये तो जुड़ेंगी ही सही और इंटू टेन टाइम्स होगा ही सही। ये दुनिया का एक अटल सत्य है कि पोस्ट मर्जर मार्केट कैप तो फोर्टीन लाख ही आएगा, आप भले ही एक के बदले में पचास शेयर इशू कर दो, ओवरऑल मार्केट कैप तो वही आएगा। अब क्या करेंगे इसको, है ना, डिवाइडेड बाय रिक्वायर्ड, है ना, पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस। और ये required post merger market price आपकी सोच का खेल है कि ये क्या होनी चाहिए। तो यहां पर ये हंड्रेड होनी चाहिए, क्योंकि जब ये हंड्रेड होगी तो अक्वायरर को एक रुपए का भी फायदा नहीं होगा। So that gain to acquirer is zero, ठीक है, तभी तो अक्वायरर को फायदा जीरो होगा। अभी आ जाएंगे हमारे number of shares, total number of shares outstanding after merger.
14,000 शेयर्स। अब हम इसमें से लेस कर देंगे। हम्म, क्या चीज? Number of shares of target, है ना, acquirer, number of shares of acquirer 10,000, तो ये आ जाएगा 4,000 shares. Number of shares to be issued, to be issued to target, right? और अब हम इसको डिवाइड कर देंगे एग्जिस्टिंग शेयर से, क्योंकि स्वैप रेशियो निकालना है हमें, तो ये आ जाएगा existing number of shares of target 8,000 shares. So the maximum swap ratio is 0.5 is to 1. यानी वही 0.5 आ रहा है, या तो 0.5 लिखो और 0.5 का इंप्लाइड मीनिंग होता है 0.5 is to 1, ठीक है, ओके। अब आप में से कोई भी मुझसे शर्त लगा रहा है क्या कि अगर मैं ये स्वैप रेशियो सेट कर दूंगा तो गेन टू अक्वायरर 0 आएगा और गेन टू टारगेट 80,000 आएगा? कोई भी मेरे खिलाफ शर्त लगा रहा है क्या, या सब एग्री हो मेरे से? एग्री हो, राइट? एक बार करके देख लेते हैं, चलो, है ना, हार जीत की भी शर्त चलेगी। चलिए तो करके देख लेते हैं अपन एक बार। यहां पर ये देखिए, यहां पर 1,40,000, ये तो 14 लाख तो आ ही जाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। पोस्ट मर्जर मार्केट कैप तो 14 लाख ही आना है, और नंबर ऑफ शेयर 13,200 है, चौदह हजार, चौदह हजार, क्योंकि हम 4,000 शेयर्स इश्यू कर रहे हैं, राइट? तो ये आ जाएगा 14,000। मार्केट प्राइस कितनी आ गई? 100, राइट? अब जब ये 100 आएगा तो पक्का बाबा यहां पर 0 आएगा, ओके, तो यहां तो 0 आ गया, है ना। अब यहां पर इसकी जगह क्या आ जाएगा? 100 इंटू स्वैप रेशियो कितना आ जाएगा? 0.5। तो एडजस्टेड मार्केट प्राइस जो इनको मिलेगी वो मिलेगी कितनी? 50 माइनस 40, 10, 80,000, और ओवरऑल सिनर्जी 80,000 सारी सारी कौन ले गया? Target. That's the maximum swap ratio that we can offer. अभी अगर टारगेट कंपनी ज्यादा तेज चलती डील में और बोलती कि नहीं मुझे तो 0.55 चाहिए स्वैप रेशियो, हम बोलेंगे ठीक है देख लो, हम चले। 0.5 कौन देगा भाई स्वैप रेशियो? हाँ, okay, so 0.5 is the maximum swap ratio. दोस्तों अब हमें कैलकुलेट करना है मिनिमम स्वैप रेशियो। तो मिनिमम स्वैप रेशियो का मतलब है कि सारी सारी सिनर्जी अक्वायरर खुद ही रख ले। यानी कि अब हमारी सोच मालूम है क्या हो जाएगी, सारी सारी सिनर्जी एक्वायरर रख ले, मतलब सोच क्या हो जाएगी कि जो हमारा अभी मार्केट कैप है वो तो हमें ही मिले, टेन लाख प्लस एटी थाउजेंड भी हमारा हो जाए, यानी हमें टोटल वैल्यू कितनी बिलोंग करनी चाहिए एक्विजिशन के बाद, टेन लाख एटी थाउजेंड, और वो डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए हमारे टेन थाउजेंड शेयर्स पर वन जीरो एट, एक सौ आठ रुपए चलनी चाहिए शेयर का भाव मर्जर के बाद। कितना चलना चाहिए, वन जीरो एट। अगर वन जीरो एट चला तो हम तो खूब फायदे में आ जाएंगे और पूरा फायदा ही हमारा हो जाएगा, क्योंकि वन जीरो एट अगर चलता है मर्जर के बाद प्राइस, और अभी कितना है हंड्रेड, यानी कितने का गेन आएगा पर share, eight rupees multiply by ten thousand. तो सारे ही फायदे तो हम ही ने रख लिया अक्वायरर ने, तो टारगेट का तो जीरो ही हो जाएगा, और ये होगा minimum swap ratio, right. Target बहुत हद से हद बहुत गिरी से गिरी हालत हो, किसी मजबूरी में हो टारगेट कंपनी, उसके ऊपर वो जो लैंडर्स हैं, बैंक वाले हैं, उसके घर पे चक्कर लगा रहे हैं, तो भी वो इस स्वैप रेशियो से नीचे उतरने की बात नहीं करेगा, क्योंकि वैल्यू डिस्ट्रक्शन होगा अदरवाइज उसका, राइट। तो ये आ जाएगा मिनिमम स्वैप रेशियो, है ना। इस तरीके से कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। आ, एक छोटी सी बात, हम मैक्सिमम स्वैप रेशियो जब हमने वहां पर भी निकाला था तब भी हमने, अ, सोच या स्टेप्स तो ऐसी फॉलो करी थी, पर हमने वहां पर एक ऑल्टरनेटिव तरीके से भी निकाला था। क्या था यार वो ऑल्टरनेटिव तरीका? स्वैप रेशियो का फॉर्मूला ले लो, लेकिन गेन एक ही जने को सारा दे दो। तो मैक्सिमम स्वैप रेशियो में गेन सारा किसको दे दो? टारगेट को। तो एटी थाउजेंड है ना ओवरऑल गेन, दे दो टारगेट को। अब जब एटी थाउजेंड का पूरा ही गेन टारगेट को दे देंगे तो उनकी मार्केट प्राइस फोर्टी मानेंगे या ज्यादा? ज्यादा। फोर्टी तो अब भी है उनकी मार्केट प्राइस, ये एटी थाउजेंड भी उनको ही दे दो, दे दो, दे दो, दे दो। एटी थाउजेंड दिए डिवाइडेड बाय उनके नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, एट थाउजेंड। कितने रुपए और दे दो, दस रुपए और दे दो। फोर्टी अभी उनकी मार्केट प्राइस है, टेन और दे दो, कितने हो गए, फिफ्टी। उनको फिफ्टी का मान लो, अपने आप को हंड्रेड। आंसर बोलो, is that clear? वो वाला तरीका यार जो नहीं बताया था कि जो गेन हो रहा है वो सारा उसको दे दो टारगेट को, तो मैक्सिमम स्वैप रेशियो, और सारा गेन हम रख लें तो मिनिमम स्वैप रेशियो ना। तो वो वाले से भी लिखवा दूं मैं आपको, ओके लिखवा देता हूं, क्योंकि फिर क्या जब आप खुद से करते हो तो कभी-कभी ऐसे तरीके क्लिक होते हैं, और गलत नहीं है तरीके, सही है, बट आईसीएआई इसे ज्यादा यूज करता है, ठीक है। ऑल्टरनेटिवली Let's assume that full amount of synergy of rupees 80,000 accrues to target company, in which case their new market price will be, उस केस में जो उनकी नई मार्केट प्राइस होगी वो कितनी होगी? 40 रुपीस तो उनकी अभी है मार्केट प्राइस, 80,000 हमने उनको और दे दी कि भाई ये सारी सिनर्जी रखो आप और आप 8,000 शेयर होल्डर ही बांट लो उसे, तो उस केस में उनका जो नया मार्केट प्राइस है, है ना, ये हम इमेजिन कर रहे हैं, बेसिकली हो नहीं रहा है, ये इमेजिन कर रहे हैं कि अब उनके शेयर का भाव ही 50 मान लो और उसके हिसाब से उनको एक्सचेंज रेशियो दे दो, ठीक है, ये हो जाएगा मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो, है ना। देयरफॉर मैक्सिमम स्वैप रेशियो आ जाएगा, टारगेट की वैल्यू है 50 और एक्वायरर की वैल्यू है 100, आंसर आता है 0.50, ठीक है। मैंने लिखवा दिया है जस्ट एक फॉर्मेलिटी के लिए, क्योंकि कभी एक आध क्वेश्चन में आपको ये वाला भी दिख सकता है आईसीआई के, मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपको ऊपर वाला ही दिखेगा। तो ये जो ऊपर वाला तरीका है ये रिकमेंडेड है, है ना, इन एग्जाम्स, ये आपको प्रेफर करना है एग्जाम। चलिए, अरे तो इस तरीके से तो हम वो मिनिमम स्वैप रेशियो भी निकाल सकते हैं, है ना। चलो तो अब अपन मिनिमम स्वैप रेशियो दोनों तरीके से निकाल लेते हैं, समझ में तो मेरे हिसाब से आपको आ गया है, है ना। अब आप करवाते जाना दोस्तों, मैं यहां पर लिख रहा हूं calculation of minimum swap ratio. तो सबसे पहले तो अपन स्टेटमेंट के फॉर्म में कर रहे हैं, हाँ जी, कैसे क्या करेंगे प्रोसीड आप बता दो यार, है ना। तो पहले तो टोटल मार्केट कैप लिख लेते हैं और फिर required post merger market price लिख लेंगे, ठीक है। पोस्ट मर्जर मार्केट कैप, तो पोस्ट मर्जर मार्केट कैप तो पक्का बाबा 14 लैक्स ही आएगा। अब इसे डिवाइड करेंगे हम required Post merger market price. हाँ जी, क्योंकि अब आप ना मिनिमम स्वैप रेशियो निकालना चाहते हो, मतलब सामने वाले को बिल्कुल आप खींच लेना चाहते हो कि उसको मिनिमम से मिनिमम कितना देना पड़ेगा, बस उतना ही ऑफर करो, इससे एक रुपया ऑफर मत करो, मतलब सारा गेन अपने हिस्से कर लो। तो अपनी वैल्यू पहले कितनी थी, टेन लैक्स। एक काम करो, एटी थाउजेंड की सिनर्जी है ना, सारी अपनी ही तरफ खींच लो, यानी हमें तो मर्जर के बाद टेन लाख एटी थाउजेंड की वैल्यू बिलोंग करनी चाहिए हमारे टेन थाउजेंड शेयर्स पर। आंसर आता है वन जीरो एट। ठीक है, यहां पर है ना, यहां पर मैं लिख लेता हूं whole amount of synergy has been kept by acquirer. Okay, अब क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ शेयर्स, राइट। ये आ जाएंगे total number of shares outstanding after merger. कितने आ रहे हैं, वन टू नाइन सिक्स थ्री, है ना, राउंड ऑफ करके हम लिख रहे हैं। और अब क्या कर लेंगे इसमें, less number of shares of acquirer, ten thousand shares, यानी let's issue them to nine six three shares. ये हो जाएंगे number of shares to be issued to target. अब क्या करेंगे इसके आगे, डिवाइड कर देंगे, है ना, एग्जिस्टिंग नंबर ऑफ शेयर्स से। मतलब सीखते हो आप, सिखाने वाला चाहिए। ये आ गया दोस्तों एट थाउजेंड शेयर से हमने डिवाइड कर दिया। चल पॉइंट थ्री सेवन बता रहे हैं आंसर। ये आता है minimum swap ratio point three seven is to one. ठीक है, अब जब दोस्तों हमने इतनी डिटेल में चर्चा कर ही ली है तो वो ऑल्टरनेटिव तरीका भी लिख ही लें, है ना।
ऑल्टरनेटिव तरीके में सोच क्या होती है, यहाँ पर मिनिमम स्वैप रेशियो निकालना है ना, यानी सारी सिनर्जी अपन रख लेते, अपनी मार्केट प्राइस में ही जोड़ लेते हैं, और फिर वो जो नई मार्केट प्राइस आएगी उससे स्वैप रेशियो निकाल लेंगे। ठीक है, चलो तो let's assume that full amount of synergy of rupees 80,000 accrues to, ये बताइए accrues to acquirer या accrues to target? Acquirer. Hence new market price will be, तो नई मार्केट प्राइस हो जाएगी, एक तो जो पुरानी मार्केट प्राइस है वो तो उसको चाहिए चाहिए hundred, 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 hundred market price hundred plus जो एटी थाउजेंड की सिनर्जी है, है ना, डिवाइडेड बाय टेन थाउजेंड शेयर्स, उनको ही मिलनी चाहिए सारा। यानी एक्वायरर क्या बोलेगा, मैं तो मान के चल रहा हूँ कि हम तो वन जीरो एट वाले और अब उस हिसाब से बात करेंगे। ठीक है, तो बस उस हिसाब से बात करेंगे, तो अब आप निकाल लो उस हिसाब से स्वैप रेशियो, और ये जो निकलेगा ये मिनिमम स्वैप रेशियो कहलाएगा। मतलब सारा आपने लूट ही लिया ना सामने वाले को, छोड़ा ही नहीं यार। आप वही टारगेट का price divided by acquirer, target का प्राइस फोर्टी, एक्वायरर का price one zero eight, and you get the same answer point three seven. ठीक है, ओके। जैसे क्या है कि अब अपनी एग्जाम अब दोनों है, डिस्क्रिप्टिव भी है और एमसीक्यू भी है, तो एमसीक्यू में मुझे ये वाला तरीका ज़्यादा सही लगता है, अभी डिस्क्रिप्टिव में ये वाला तरीका सही है। तो हमें नॉलेज दोनों तरह का लेना है, आपको कौन सा वाला कब कैसे यूज करने को हो जाए कुछ कह नहीं सकते। ठीक है, चलिए दोस्तों, ये हमने यहाँ पर हमारे ना कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल्स कवर करे, है ना। अब जब हम क्वेश्चंस करेंगे ना तो कुछ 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 ऐसी स्पेसिफिक चीजें आती जाएँगी, आती जाएँगी, है ना, और उसको फिर मैं यहाँ पर ना नोट करवाता जाऊँगा, पॉइंट्स टू रिमेंबर कि क्वेश्चन में ऐसा हो तो ये ध्यान रखना, वैसा हो तो वो ध्यान रखना, राइट। तो रफली मान के चलिए कि तीन में से हमारे दो कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल्स कवर हो गए, है ना। क्यों ना दोस्तों अब हम एक काम करें, नोट्स निकाल लें और उसके क्वेश्चंस पर अब सही में रिहर्सल करके देख लें कि भाई क्या होगी रियल लाइफ सिचुएशन एग्जाम में, क्वेश्चन कैसा आता है। चलिए तो आप आपके नोट्स निकाल लीजिए दोस्तों, और मैं भी यहाँ पर नोट्स ओपन कर लेता हूँ।
जिनके पास बाय चांस अभी क्वेश्चन नहीं तो कोई चिंता की बात नहीं, मैं स्क्रीन पर सारी चीजें फ्लैश करूंगा ही करूंगा, है ना। ओके, हम्म, पहला ही क्वेश्चन दोस्तों हमारे स्टडी मटेरियल का भी है, लेटेस्ट जो आपका न्यू स्कीम का स्टडी मटेरियल है ना, AFM Advanced Financial Management का, उसके अंदर है ये। एग्जाम में भी, अरे बाप रे, तीन बार दोस्तों एग्जाम में पूछा जा चुका है, है ना। बस इस पर अपने को नॉलेज टेस्ट करना है, ठीक है। A limited wants to acquire T limited. A limited है एक्वायरर, टी लिमिटेड है target, and has offered swap ratio of one is to two, यानी वन फॉर टू। टारगेट के हर टू शेयर्स के बदले में एक्वायरर अपना वन शेयर देगा, यानी दूसरे शब्दों में पॉइंट फाइव शेयर्स का हो गया swap ratio, right. Following information is provided, A limited और टी लिमिटेड दोनों का हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी अर्निंग्स आफ्टर टैक्स दे रखा है, दोनों के हमें नंबर ऑफ शेयर्स दे रखे हैं, यानी वक्त आने पर जब हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर्स से तो हमें क्या मिल जाएगा, ईपीएस। हालांकि उन्होंने क्वेश्चन में लिखकर भी दे रखा है, नहीं भी देते तो हम खुद से निकाल लेते। देखो उन्होंने सही कैलकुलेट करा है दोनों कंपनीज के केस में। ओके, पी रेशियो दोस्तों उन्होंने दे रखा है। अब क्योंकि ईपीएस मालूम है और पी रेशियो मालूम है, यानी हम आसानी से मार्केट प्राइस निकाल सकते हैं, right. Three rupees into ten times is equal to thirty rupees और उस तरफ two rupees into seven times is equal to fourteen. तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहरबान है जिसने कि आपको मार्केट प्राइस भी लिखकर दे दी और ईपीएस भी लिखकर दे दिया। आइडियली बस इतनी सी डेटा देनी चाहिए, इतना तो ये जो बाकी दिया है उन्होंने वो तो हम खुद ही कैलकुलेट कर सकते हैं। रिक्वायर्ड, अब ये आठ आठ नंबर दोस्तों सीधे सीधे स्कोर करने को है। Required the number of equity shares to be issued by A limited for the acquisition of T. हमें बताना है कि आखिर कितने number of shares A limited issue करेगा टू टी। आंसर नाइंटी थाउजेंड। कैसे इतनी फटाफट? ओ है ना, वन लाख एटी थाउजेंड शेयर्स है टारगेट के, इनटू कितना कर दिया आपने, पॉइंट फाइव। Is that clear? ठीक है, कोई भी स्टूडेंट हम में से हमारे बीच ऐसा तो नहीं था ना जिसने सिक्स लाख उठाकर इंटू पॉइंट फाइव कर दिया हो। ओके, नाइन्टी थाउजेंड आ गया हमारा आंसर। ठीक है, second point, what is the EPS of A limited after the acquisition. अच्छा, एक बात मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं दोस्तों, ये लोग मर्जर बोले, ये लोग एक्विजिशन बोले, ये लोग एमेलगमेशन बोले, ये लोग टेक ओवर बोले, चाहे जो बोले, जो कैलकुलेशन प्रोसेस रहेगी ना हमारी वो सेम रहेगी, है ना। हालांकि इनमें फर्क होता है, इन सारी टर्मिनोलॉजीज में फर्क होता है। मर्जर अलग होता है, एक्विजिशन अलग होता है, एमेलगमेशन अलग होता है, टेक ओवर अलग होता है, है ना। उनमें क्या डिफरेंसेस है वो हम थ्योरेटिकल पोर्शन में कवर करेंगे at the end of the chapter, right. लेकिन जहां तक क्वेश्चन को सॉल्व करने का पॉइंट ऑफ व्यू है, कुछ फर्क नहीं पड़ता। ये लोग ही एक ही क्वेश्चन में तीनों टर्म यूज कर लेते, कभी बोलते मर्ज हो रहे हैं, फिर बोलते नीचे टेक ओवर हो रहा है, फिर बोलते एक्विजिशन हो रहा है। फर्क ही नहीं पड़ता क्वेश्चन सॉल्व करने में। दोस्तों what is the EPS of A limited after acquisition? आपने आंसर निकाल लिया होगा 3.13, राइट। कैसे यार इतनी फटाफट आपने इन दोनों को ऐड कर लिया? 21,60,000 divided by 6,90,000 shares and you get this answer 3.13। क्या है, क्लियर है सबको? ओके। अब इसके बाद अच्छा एक मिनट, ये तो अपन अभी डिस्कस कर रहे हैं, कैलकुलेटर पे सॉल्व कर रहे हैं। मान लो यही क्वेश्चन आप अटेम्प्ट में बैठे हो, एग्जाम में बैठे हो और आपका क्वेश्चन नंबर 1A कंपलसरी यही क्वेश्चन प्रिंट हो गया, आप इसका प्रेजेंटेशन कर पाओगे क्या? बहुत सिंपल है। पहली बात तो है कि प्रेजेंटेशन को लेकर बहुत ज्यादा कॉन्शियस मत हो जाना, क्योंकि एग्जाम में वो कोई आपका सुंदर लेखन या प्रेजेंटेशन चेक नहीं करते। उनके पास उनकी जो चेकिंग मेथोडोलॉजी होती है वो हालांकि आज की तारीख में आप सबको ही मालूम है कि उनके पास तो की नंबर्स होते हैं। जैसे 8 मार्क्स का क्वेश्चन है ना, <coughs> आपने फॉर्मूले में चाहे कुछ भी लिख दिया हो, अगर आपका आंसर करेक्ट आ रहा है ना, they have to give you numbers, वो आपको नंबर देते हैं। मतलब उनकी तो चेकिंग स्कीम होती है वो ये है कि क्या जो की नंबर्स उनके पास लिखे हैं वो आपके टैली हो रहे हैं, बस वो उनकी एग्जामिनर जो कॉपी चेकर होता है ना उसके पास भी कोई बहुत फुर्सत नहीं होती, वो क्वालिफाइड सी है। वो सिंपल देखता है की नंबर मैच हो रहा है, उस की नंबर के सामने आईसीएआई ने कितने मार्क्स देने को बोला, 1 मार्क, 2, चलो 90,000 मैच हो रहा है, 2 1 मार्क। फिर आपने किसी और तरीके से निकाला हो, तीसरे तरीके से निकालो, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। इसलिए प्रेजेंटेशन के लिए बहुत ज्यादा कॉन्शियस मत होना, पहली चीज। दूसरी चीज, आईसीएआई का खुद का कोई फिक्स प्रेजेंटेशन स्कीम नहीं है। वहां पर वो एक ही चीज को कभी किसी तरीके से सॉल्व कर लेते, कभी किसी तरीके से सॉल्व कर लेते और लिखते भी हैं। मतलब कई बार सजेस्टेड आंसर के नीचे लिखा हुआ ही रहता है कि अगर स्टूडेंट्स ये नंबर निकाल कर लाए हैं, फिर वो किसी अलग मेथड से भी निकाल कर लाए हैं, they shall be given full marks. ठीक है, ओके। क्या आप इस क्वेश्चन के प्रेजेंटेशन को लेकर चिंतित हैं? नहीं, है ना। तो मैं एक काम कर रहा हूं दोस्तों, आपके सामने ना मैं इसका प्रेजेंटेशन एक बार ओपन कर देता हूं, तो आपको प्रेजेंटेशन भी देखने को हो जाएगा। हमारे जो नोट्स है दोस्तों वो ना कंप्लीटली सॉल्व है, यानी 100% सॉल्व है। इसका ये मतलब नहीं कि मैं लिखकर नहीं करवाऊंगा, मैं लिखकर करवाऊंगा, लेकिन वो क्वेश्चन जो बहुत ही लो लेवल के हैं वो I would expect कि आप खुद से एक बार हाथ से प्रैक्टिस कर लें। दोस्तों ये देखिए पहले वाले पॉइंट का प्रेजेंटेशन है ना, सिंपल आपको 0.5 into one lakh eighty thousand is equal to ninety thousand कर देना है। सेकेंड पॉइंट का प्रेजेंटेशन बिल्कुल वैसे ही जैसा हमने सोचा था, दोनों को ऐड करना है और डिवाइडेड बाय 690 करना है। अब ये इन्होंने स्टेटमेंट के फॉर्म में करा है, फॉर्मूले के फॉर्म में कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, चलिए दोस्तों थर्ड पॉइंट क्वेश्चन का क्या है, डिटरमाइन द इक्विवेलेंट अर्निंग्स पर ये इक्विवेलेंट ईपीएस क्या होता है? वही अपना एडजस्टेड ईपीएस। इतना आसान है कि मैं क्या बोलूं। आपने अभी ईपीएस तो निकाल ही लिया है, into swap ratio 0.5, answer बोलो 1.565। Is that clear? ठीक है, आप समझ रहे कैसे स्कोरिंग करने को है। तो ये देखो वो लिखा है 3.13 इंटू क्या कर दिया 0.5, तो इक्विवेलेंट ईपीएस कितना आ गया 1.565। क्या है, क्लियर है सबको? ओके, अब वो 1.565 को आप अप्रोक्सीमेटली 1.57 भी लिख सकते हो, नहीं भी लिखोगे तो 1.565 is good, no problem. ठीक है, चलिए फोर्थ पॉइंट, इसके प्रेजेंटेशन को लेकर तो चिंतित नहीं होना। Okay, fourth point, what is the expected market price per share of A Limited after the acquisition, assuming its P multiple remains unchanged? 31.3। कितना फटाफट आंसर दे दिया आपने, क्योंकि आपको मालूम है कि जो पीई रेशियो है वो कितना रहने वाला है, 10 टाइम्स, और आपसे पूछ रहे हैं मार्केट प्राइस आफ्टर एक्विजिशन यानी पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस। आप वेरी गुड, आप बस ये जो पोस्ट मर्जर वाला ईपीएस है ना 3.13, इसको इंटू 10 कर दोगे and you will get the answer 31.3। Is that clear? दूसरा तरीका भी था अपने पास ऑल्टरनेटिवली, क्या था वो तरीका कि हम 1,80,000 प्लस 3,60,000 कर लें, यानी कितना हो गया 21,60,000। ये आ गया post merger EAT multiply by 10 times यानी पीई रेशियो, राइट। तो ये आ जाता है 2 करोड़ 16 लाख। क्या है 2 करोड़ 16 लाख पोस्ट मर्जर मार्केट कैप, और मार्केट कैप को अगर हम डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर्स है तो मार्केट प्राइस आ जाएगा। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 6,90,000। Is that clear? देख लो, इससे भी करके देख लो, आंसर सेम नहीं आए तो मेरा नाम बदल देना। देखो यही आ रहा है क्या आंसर 31.3, is that clear? दोनों में से किसी भी तरीके से प्रेजेंटेशन किया जा सकता है। चलो अपन देखते हैं ना इन्होंने किस तरीके से प्रेजेंटेशन, अरे वाह, इन्होंने वो सिंपल वाला ही करा है और मेरे हिसाब से आपने भी वो सिंपल वाला ही करा होगा। थर्टी, अ, वन पॉइंट थ्री आंसर निकालने के लिए 10 टाइम्स लिया और इनटू ईपीएस कर दिया, ठीक है, ओके। अब इसके बाद दोस्तों फिफ्थ पॉइंट क्या है, determine the market value of the merge firm. हमें बताना है कि मर्ज फर्म की मार्केट वैल्यू क्या आएगी। तो वो जस्ट अभी अभी हमने कैलकुलेट करा था ना, 2 करोड़ 16 लाख, 2 करोड़ 16 लाख, वो है एक तरीका। दूसरा तरीका यह है क्योंकि हम मार्केट प्राइस निकाल चुके हैं, मर्जर के बाद वाली market price multiply by number of shares, तो जरा आप करें 31.3 इंटू 6,90,000 कितना आता है, टू करोड़ फिफ्टीन लाख नाइन्टी सेवन थाउजेंड, जो कि रफली टू करोड़ सिक्सटीन लाख है ना। एग्जाम में दोनों आंसर्स को फुल फुल मार्क्स दिए जाते हैं। आप टू करोड़ सिक्सटीन लाख लिखो या फिर टू करोड़ फिफ्टीन लाख नाइन्टी सेवन थाउजेंड लिखो, है ना। फ्रैक्शनल डिफरेंसेस इग्नोर किए जाते हैं एग्जाम में। देखिए दोस्तों इन्होंने क्या प्रेजेंट, इन्होंने वही प्रेजेंटेशन करा thirty one point three into six lakh ninety thousand. क्या है, क्लियर है सबको? हाँ जी, मैं इस क्वेश्चन को लिखकर करवाऊं? नहीं, है ना, अपन उसकी जगह क्वालिटी पर ज्यादा समय देंगे। वो जो दो एग्जाम्पल मैंने कॉम्प्रिहेंसिव करवाए ना, डेढ़ लेक्चर लगा हमें, कुल डेढ़ लेक्चर लगा है वहां तक पहुंचने में, जब जाकर अब हम ऐसे क्वेश्चन को यूं कर पा रहे जो तीन बार एग्जाम में आ गया। ये कर लेंगे आप खुद से लिखकर, ठीक है, ओके। एक और चीज दोस्तों, अपनी जो किताब है वो फुली सॉल्व है, डज not mean कि आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आपको अपनी सॉल्यूशंस कॉपी खुद बनानी है। हम भी उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं, ये तो खैर वो बिल्कुल एग्जैक्ट मैच हो रहा है तो इसको लिखकर क्यों करें, पर आप अपनी सॉल्यूशंस कॉपी कंप्लीट कर लेना, क्योंकि प्रैक्टिकल चैप्टर, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स में सफलता का राज है प्रैक्टिस। क्वेश्चन नंबर टू पर आएंगे दोस्तों। Again comes from study material. You have been provided the following financial data of two companies, Krishna and Rama. Earnings after taxes Krishna की कितनी है सेवन लाख और रामा की कितनी है ten lakh. Number of shares दे रहे हैं दोस्तों, अगर इंसान को ईएटी मालूम है, नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है, ईपीएस यूं निकल जाएगा। देख लो आप, सेवन लाख डिवाइडेड बाय टू लाख। अच्छा, उन्होंने दिया ही हुआ है थ्री पॉइंट फाइव और उसी तरीके से पड़ोस में दे ही रखा है और पी रेशियो दे रखा है, यानी मार्केट प्राइसेस भी हैं क्या? Is that clear? दोनों कंपनीज के दोस्तों कृष्णा की और रामा की मार्केट प्राइसेस कितनी है? थर्टी फाइव और thirty five, right. Company Rama Limited is acquiring the company Krishna Limited, exchanging its shares on a one to one basis for company Krishna Limited. दोस्तों जो शेयर का एक्सचेंज रेशियो आ रहा है वो कितना आ रहा है? वन is to one. क्या आप में से किसी की पारखी नजरें देख पा रही हैं कि यह स्वैप रेशियो किस आधार पर तय किया गया होगा? मार्केट प्राइसेस, क्योंकि जब कृष्णा की भी मार्केट प्राइस थर्टी फाइव और रामा की भी मार्केट प्राइसेस थर्टी फाइव, तो उन्होंने कहा let's decide swap ratio based on market prices and that comes to one is to one required. अच्छा ये लिखा ही देखो, the exchange ratio is based on the market price. नहीं लिखते तो भी हमें उधर से गेस हो जाता है कि तो आपने ऐसे ही निकाला होगा। Required. What will be the EPS subsequent to merger? हमें बताना है कि मर्जर के बाद इनका ईपीएस क्या होगा, यानी वही निकालना है हमें। Post merger EPS. Post merger EPS के लिए दोस्तों हम क्या कर लेंगे, टेन लाख प्लस सेवन लाख, यानी ये आता है सेवनटीन लाख। और अच्छा, अरे इस बार तो वो जो नंबर ऑफ शेयर्स है ना वो यूं ही जुड़ जाएंगे, क्योंकि वन इज टू वन का ही स्वैप रेशियो है ना। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे, सिक्स लाख। आंसर बोलें कितना आता है, 2.83 आ रहा है, राइट। एक बार मैं यहाँ पर सॉल्यूशंस में आंसर टैली कर लेता हूं। ये देखिए दोस्तों न्यू ईपीएस कितना आ गया, 2.83, है ना। एक बार इस क्वेश्चन को अपन पहले कैलकुलेटर पे डिस्कस करते हैं। चलिए second point, what is the change in EPS for the shareholders of company Krishna and Rama. तो हमें बताना है कि आखिर इन कंपनीज का चेंज इन ईपीएस कितना आ रहा है। ये वही है, वो जो हम गेन या लॉस निकालते हैं वो बेसिकली क्या है कि कितना था पहले ईपीएस और अब कितना हो गया चेंज इन ईपीएस। इतना आसान है कि मैं आपको क्या बोलूं, अपना आंसर आ रहा था ना 2.83, तो मैं है ना, तो यहां पर 3.5 से कंपेयर कर लेंगे 2.83 को, यानी कृष्णा लिमिटेड के लिए तो माइनस में जा रहा है, माइनस जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, और यहां पर प्लस में आ रहा है 0.33, है ना, क्योंकि ये जो लिखे हैं ये इनके प्री मर्जर ईपीएस है, ये जो लिखे हैं ये इनके प्री मर्जर ईपीएस है और पोस्ट मर्जर ईपीएस है 2.83। अच्छा, वो एडजस्टेड ईपीएस कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं इस बार, वो वही आएगा, सेम ही आएगा, क्योंकि स्वैप रेशियो तो वन इस टू वन ही है, है ना। तो ये आता है माइनस का 0.67 आता है कृष्णा के लिए और रामा के लिए आता है प्लस का 0.33, ठीक है। तो देखते हैं कृष्णा का माइनस पॉइंट सिक्स सेवन लिखा है क्या, तो डिक्रीज इन कृष्णा है 0.67 और इंक्रीज इन रामा कितना है 0.33, ठीक है। अब एक और चीज, अब इन्होंने ऐसा कुछ प्रेजेंटेशन करा है, आप अपना जो मैंने बताया ना क्लास में आप वैसा करना, क्योंकि इनका प्रेजेंटेशन दूसरे क्वेश्चन में फिर से बदल सकता है। मैं आपको एक और चीज पहले ही डिक्लेयर कर देता हूं, प्रेजेंटेशन आप एग्जैक्ट आईसीएआई का क्वेश्चन टू क्वेश्चन फॉलो ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि इनके कई रूप है, अलग-अलग क्वेश्चन में इनके अलग-अलग रूप होंगे। उसके पीछे रीजन ये है कि हमारे आईसीएआई का इतिहास बहुत ही स्वर्णिम है, कितने सालों से चला आ रहा है आईसीएआई, आईसीएआई। क्या वहां पर आज तक जितने सारे क्वेश्चन है वो एक ही व्यक्ति ने डिजाइन करें, या न जाने कितने ही आए हैं, न जाने कितने ही आए हैं। किसी समय पर 1999 में किसी ने क्वेश्चन डाला, किसी ने 2005 में क्वेश्चन डाला, किसी ने 2010 में क्वेश्चन डाला। सब जो जो भी नया क्वेश्चन डालते हैं वो अपने हिसाब से प्रेजेंटेशन करके चले जाते हैं। अब हम आज यहां पर बैठे हुए हैं तो उनके अलग-अलग प्रेजेंटेशन आपको अलग-अलग क्वेश्चन में देखने को मिल सकते हैं। जो मैं क्लास के अंदर बता रहा हूं वो एक जनरली एक्सेप्टेड प्रेजेंटेशन क्या है, generally accepted accounting principles GAAP है वो, राइट। तो अपने वो फॉलो करना है, कंसिस्टेंट प्रेजेंटेशन, है ना। आप उनके पदचिन्हों पर एग्जैक्ट नहीं चल पाएंगे क्योंकि वो अलग-अलग डायरेक्शन में जाते हैं, ठीक है। चलो ये हो गया है, सेकंड पॉइंट हो गया। Third point, determine the market value of the post merger firm. P ratio is likely to remain the same. हमें बताना है कि पोस्ट मर्जर फर्म का मार्केट वैल्यू कितना होगा। क्वेश्चन हमसे मार्केट प्राइस पूछ रहे हैं, मार्केट वैल्यू पूछ रहे हैं। मार्केट वैल्यू वर्ड है, क्या फर्क समझते हैं मार्केट प्राइस में और मार्केट वैल्यू में? Market price is per share, market value is in total terms. लेकिन मैं आपको अब एक बात और बता देता हूं, आईसीएआई जरूरी नहीं कि डिफरेंस उनके सॉल्यूशन में मेंटेन करें, यानी there is a 50% chance कि आईसीएआई चाहता हो मार्केट प्राइस लेकिन लिख बैठा मार्केट वैल्यू। मतलब ये तो आपको मालूम है ना कि थोड़ा हमारा मार्जिन ऑफ एरर रहता है एग्जाम में, तो इसलिए to be on safe side ऐसे सिचुएशंस में आपको क्या करना है, मार्केट वैल्यू भी लिख देनी है और मार्केट वैल्यू पर शेयर भी लिख देनी है। वो उनके पास जो हो चेकिंग, यार मान लो उनके पास मार्केट वैल्यू पर शेयर लिखी और आप सिर्फ टोटल कैलकुलेट करके उनका मैच नहीं होगा ना, एक दो नंबर आपकी यूँ ही काट लेंगे जबकि सब आता है हमें। तो इसलिए to be on safe side जहाँ जहाँ पर ऐसा होगा ना कि यार ड्यूअल आंसर्स के स्कोप होंगे तो हम ड्यूअल आंसर्स लिख देंगे एग्जाम में, ठीक है। वो मैं बताता जाऊँगा, तो अपन पूरा सिलेबस ही कर रहे हैं। हाँ जी, कैसे करेंगे इसे? अर्निंग्स इनटू पी रेशियो, तो अर्निंग्स कितनी है 2.83 मल्टी, आंसर बोले दोस्तों 28.3, और आपका क्या आंसर आ रहा है 30 30 39। दो आंसर्स आ गए दोस्तों, एक आ रहा है थर्टीज और कुछ और एक आ रहा है 28.3। एक बार देख लेते हैं ना, यहाँ पर जो पोस्ट मर्जर ईपीएस है वो कितना है 2.83 मल्टीप्लाई बाय जो पी रेशियो है वो सेम रहने वाला है, किसका सेम रहने वाला है, एक्वायरर का टारगेट का? एक्वायरर का। 10 टाइम्स 28.3 है ना, यहाँ पे 14 टाइम्स से मल्टीप्लाई होगा क्योंकि इस क्वेश्चन में एक्वायरर कृष्णा नहीं है, Rama is the acquirer. Mind game खेल लिया उन्होंने, हाँ, क्योंकि हमारी नॉर्मली क्या सेटिंग होती है दिमाग में कि पहला कॉलम किसका बनेगा, एक्वायरर का। और ये देखो Ramakrishna, company Rama limited is acquiring Krishna, Krishna is not acquiring Rama. तो 14 टाइम्स वाला आंसर करेक्ट है, ठीक है। ये वन ऑफ द मिस्टेक है जो इस क्वेश्चन में हो जाती है और उन सबसे हो ही गई ना जिन्होंने आंसर 28.3 दिया है ना। तो ये वन ऑफ द एरिया है आईसीएआई के पास कि वो कॉलम स्विच कर दे, और कॉलम स्विच करते हुए वो नाम ऐसे रखेंगे कि आपको राम भगवान, कृष्ण भगवान सब अवतार ही हैं, राइट। तो वो नाम ऐसे कुछ रखेंगे कि आपको फर्क ही नजर नहीं आने वाला है ना। And it is one of the points that you must remember in exam solve करते वक्त, नहीं तो देखो मेहनत पर पानी फिर जाएगा। हम सब पढ़ लिख कर गए, उन्होंने इतना सा खेल खेल दिया, गया सब, है ना। जैसे मैं आपको यहाँ पर अपनी पिछली बैच की कॉन्सेप्ट कॉपी अगर शो करता हूँ तो ये वो सारी चीजें होती है जो कि हम पॉइंट्स टू रिमेंबर के अंदर लिखते हैं कि आईसीआई ना ये सारी चीजें जो है वो हमारे साथ ये सारे के सारे खेल खेल सकता है, राइट। तो you must remember कि हमें इन सारी चीजों को ध्यान रखना है। चलिए, तो वो जो पॉइंट्स टू रिमेंबर की मैंने अभी बात कर रहा था उसमें हम ये लिखेंगे, जस्ट मेक श्योर कि कहीं ऐसा तो नहीं कि acquirer is given in the acquirer information is given in the second column and target is written in the first column, ठीक है। चलिए दोस्तों, और यार एक मिनट, तो फिर तो अपना फर्स्ट सेकंड पॉइंट भी गलत हो गया होगा। किस्मत से बच गए हो आप, क्योंकि स्वैप रेशियो वन is to one था, नहीं तो फर्स्ट पॉइंट से गलती शुरू हो जानी थी। अभी आप क्या करते, जो भी स्वैप रेशियो था वो इधर लगाते, 4 लाख पर लगाते और टारगेट मानते, वहाँ से गलती शुरू हो जाती, ठीक है। तो वो तो किस्मत से यहाँ पर वन इज टू वन था, इसलिए फर्स्ट सेकंड पॉइंट कोइंसिडेंटली सही हुए जिनका आंसर 28.3 आया उनका। बाकी तो जिन्हें, जिन्होंने करेक्ट आंसर दिया वो तो देखकर भी सही कर रहे थे, ठीक है, ओके। हाँ जी, तो करेक्ट आंसर आपने बताया 39.62 या 63 जो आ जाए चलेगा, फ्रैक्शनल डिफरेंस है ना। चलिए फोर्थ पॉइंट क्वेश्चन ने क्या पूछा है, ascertain the profits accruing to shareholders of both the company. वही प्रॉफिट्स का मतलब gain, gain accruing to shareholders of both the companies, यानी गेन या लॉस निकालना है। वही अपना स्टेटमेंट जो हम बनाते हैं कि पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस क्या है versus pre merger market price क्या है और दोनों का डिफरेंस, ठीक है। दोस्तों यहां पर आंखों के सामने दिख रहा है कि कृष्णा की, अ, प्री मर्जर मार्केट प्राइस थी 35 और पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस कितनी हो गई है, यानी there is a gain of 4.62 और यहां पर 35 है और ये कितना है 39, यानी again there is a gain of 4.62 per share. Again अब यहां पर एकदम क्लैरिटी के साथ हमें नहीं मालूम है कि आईसीआई हमसे गेन या लॉस पर शेयर पूछ रहा है या फिर टोटलिटी में, इसलिए जो मैंने आपको प्रेजेंटेशन का ढंग बताया वो यही बताया कि पर शेयर निकालो, उसको multiply by number of shares कर दो, टोटल टर्म्स में भी निकाल दो। Is that clear? ठीक है, चलिए तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 को हम यहाँ पर लिखकर सॉल्व कर लेते हैं, एक प्रैक्टिस हो जाएगी। चलिए तो अब आप दोस्तों अपनी एक सॉल्यूशंस कॉपी भी बना लें, मैं भी यहाँ पर अपनी एक नई कॉपी क्रिएट कर रहा हूं।
AFM solutions copy. Okay, इस कॉपी के अंदर हम सारे के सारे सॉल्यूशंस करेंगे, है ना। आप इसमें क्वेश्चन नंबर वन खुद से सॉल्व कर लीजिएगा, आपकी प्रैक्टिस होगी वो। और हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू। हालांकि मैं समझ रहा हूं कि क्वेश्चन नंबर टू भी आप चाहेंगे कि ये भी हम कर सकते हैं, ऐसे कोई रॉकेट साइंस क्वेश्चन नहीं है, बट एक बार कर लेते दोस्तों, आपको ऐसा नहीं लगे कि। चलिए, हाँ जी, ईपीएस हमें कैलकुलेट करना है सब्सिक्वेंट टू मर्जर। आप प्रेजेंटेशन एग्जैक्ट जो आपको पीछे सॉल्ट दे रखा है उससे मैच नहीं करेंगे तो भी चलेगा। हम्म, क्या कैलकुलेट करना था? ईपीएस सब्सिक्वेंट टू मर्जर, ठीक है। तो पोस्ट मर्जर ईपीएस कैलकुलेट करना है। Post merger EPS is equal to earnings after taxes of acquirer. यहां पर हम चाहें तो एक्वायरर का नाम लिख देते हैं, एक्वायरर इज रामा लिमिटेड, और अर्निंग्स आफ्टर टैक्सेस ऑफ कृष्णा, या फिर आप उसकी जगह पर ए और टी वर्ड भी यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Divided by N plus delta N. तो earnings after taxes of Rama है टेन लाख रुपीस और कृष्णा है seven lakhs, divided by N plus delta N. तो रामा के नंबर ऑफ शेयर्स हैं four lakh plus two lakh shares, six lakh. Answer आता है, कितना आ रहा है आंसर? Two point eight three. Okay, so answer आता है यहाँ पर टू पॉइंट एट थ्री ना। आप चाहो तो यहाँ पे टू लाख भी लिख सकते हो, फिर टू लाख इंटू वन भी लिख सकते हो, है ना। ऐसे इन, वैसे इन छोटी बातों से आईसीआई को फर्क नहीं पड़ता है, वो उनकी चेकिंग स्कीम में ये लिखा रहता है कि ये करेक्ट आ रहा है ना। ओके, अब इसके बाद सेकेंड पॉइंट। हाँ जी, तो सेकेंड पॉइंट में हमें पता करना है चेंज इन ईपीएस, यानी वही गेन या लॉस, और गेन या लॉस इस बार हमें निकालना है अर्निंग्स की टर्म्स में कि आखिर कमाई की टर्म्स में कितना नफा या नुकसान हुआ है। तो क्यों ना हम एक काम करें, अपन तो अपना वो स्टेटमेंट वाला फॉर्मेट बना ले, है ना। आपको एक कंसिस्टेंसी पर रहना पड़ेगा। चलिए, तो हम यहां पर कर रहे हैं कैलकुलेशन ऑफ, या तो आप वर्ड चेंज इन ईपीएस इनके जैसा लिख दो या फिर गेन या लॉस लिख दो, दोनों चलेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो वैसे भी ये जो आप यहाँ हेडिंग लिखते हो उस पर ज़्यादा ध्यान देते नहीं है, वो जब एग्जामिनर वो चेक करते हैं ना, कॉपी चेकर, तो बहुत स्पीड में चेक करते हैं और उनकी नज़रें सिर्फ वो नंबर ढूंढती हैं।
हाँ जी, तो मैं यहाँ पर रामा लिमिटेड का पहले कॉलम बना रहा हूँ बीइंग द एक्वायरर, और यहाँ पर ब्रैकेट में लिख भी देता हूँ एक्वायरर, और कृष्णा लिमिटेड का यहाँ पर कॉलम बना रहा हूँ टारगेट। चेंज इन ईपीएस के लिए सबसे पहले लिखना पड़ेगा पोस्ट मर्जर ईपीएस वर्ड। अब क्योंकि पोस्ट मर्जर ईपीएस और एडजस्टेड ईपीएस में एज सच कोई फर्क ही नहीं आने वाला है, तो मैं दोनों एक साथ ही लिख रहा हूं, आप चाहो तो अलग-अलग लाइन में भी लिख सकते हो। पोस्ट मर्जर भी 2.83 और एडजस्टेड भी 2.83। Let's compare it with pre merger EPS. So pre merger EPS है आ, रामा लिमिटेड का बताना 2.5 और कृष्णा का है 3.5। तो ये आ जाएगा गेन या लॉस, तो यहाँ पर तो गेन आ रहा है 0.33 का और यहाँ पर लॉस आ रहा है 0.67 का, ठीक है। लॉस को आप माइनस में भी लिख सकते हो और ब्रैकेट में भी लिख सकते हो, दोनों ही इक्वली गुड है, ठीक है। तो ये आ जाएगा इंक्रीज और डिक्रीज इन ईपीएस या फिर चेंज इन ईपीएस या फिर गेन या लॉस। ओके, अब यहां पर देखिए क्या उन्होंने बहुत क्लियरली ईपीएस वर्ड लिखा है क्या? यस, तो फिर वो पर शेयर ही पूछ रहे हैं, ठीक है। अगर वो ना यहां पर ऐसा लिखते चेंज इन अर्निंग्स लिखते तो हम थोड़े से कंफ्यूज होते कि वो अर्निंग्स पर शेयर में जानना चाहते हैं या टोटल में, बट ईपीएस लिखा है तो क्लियर है कि वो पर शेयर जानना चाहते हैं, तो बस हम यहां पर आकर रुक जाएंगे, है ना। हालांकि इसके आगे भी आप एन टू एन करके वो निकाल दोगे ना तो भी कोई मार्क्स कट नहीं होंगे, क्योंकि वो तो ये चेक कर लेंगे कि हाँ ये करेक्ट लिखा है, तो उनको तो मार्क्स देने ही, ठीक है। फिर आपने एक्स्ट्रा कर दिया तो उसके मार्क्स कुछ नहीं मिलेंगे। हाँ? थर्ड पॉइंट दोस्तों, क्वेश्चन ने क्या पूछा है? Market value of the post merger firm, है ना। तो आपने कैसे निकाली थी market value? Post merger EPS into P ratio कर दिया तो पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस आ गई, इनटू नंबर ऑफ शेयर्स कर दिया तो टोटल मार्केट वैल्यू आ गई पोस्ट मर्जर वाली, हाँ। ओके, सो यहां पर एक एक करके लिखते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं यहां पर post merger EPS. Post merger EPS आ जाएगा 2.83। इसको हम मल्टीप्लाई कर, नहीं, हाँ है ना, मल्टीप्लाई कर लेंगे पीई रेशियो से।
तो मैं post merger P ratio word लिख देता हूं, ऑल्टरनेटिवली आप जस्ट पी रेशियो लिखोगे तो भी चलेगा। कितना टाइम्स? 14 टाइम्स। तो ये आ जाएगी पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस 39.62, है ना। ओके, अब शायद कुछ स्टूडेंट्स 2.83333 से चल रहे होंगे, है ना। अगर उससे चलते हो तो ये आता है, या सिर्फ 83 से चलते हो तो ये आता है? 83 से चलते हैं तो ये आता है, है ना। अगर आप उससे भी चल के आंसर निकालोगे ना तो वो भी वैलिड आंसर होता है, माना जाता है एग्जाम में, ठीक है। पर आईसीआई ने जैसे ये वाला जो क्वेश्चन सॉल्व करा है उन्होंने तो उससे ही करा है, सिंपल 2.83 से ही करके उन्होंने तो 39.62 ही निकाला है, है ना। दोनों चलेंगे, ठीक है। ये आ गई दोस्तों पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस। लेकिन जो हमें डाउट है वो ये है कि मतलब वो क्या मार्केट वैल्यू में वो क्या सिर्फ पर शेयर जानना चाहते हैं टोटलिटी में? तो नॉर्मली तो मार्केट वैल्यू का मतलब क्या होता है टोटल टर्म्स में, तो हम तो टोटल में कैलकुलेट कर देंगे क्योंकि पर शेयर उन्होंने स्पेसिफिकली इस बार बोला नहीं है, ठीक है। ये ध्यान रखना, यहां मार्क्स जाते हैं बच्चों के। जैसे कोई बच्चा ओवर कॉन्फिडेंस में निकाल तो दिया पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस हो गया, और उनके पास चेकिंग स्कीम में अगर ये लिखा हुआ है तो फिर मार्क्स डिडक्ट होंगे, ठीक है। चलिए, हाँ जी, तो पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस आ गई है। अब क्या करना है, इसको multiply by number of shares, ठीक है, multiply by number of shares outstanding. और हम जानते हैं कि नंबर ऑफ शेयर्स में दोनों के शेयर्स जुड़ जाएंगे, 4 लाख और 2 लाख, है ना, इन्हें 6 लाख है। हम यहाँ पर 6 लाख शेयर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आ जाएगी total market value of merged firm. कितनी आ जाती है? 2 करोड़ 37 लाख 72,000, राइट। ये आ गई total market value of merged firm, है ना। अब क्वेश्चन के अंदर उन्होंने जो पूछा था वो यही पूछा था, determine market value of the post merger firm, बस इतना ही निकालना है आपको, है ना। बट स्टडी मटेरियल के अंदर उन्होंने जो सोल्यूशन दे रखा है ना, उन्होंने एक काम और कर दिया कि इतना तो निकाला ही निकाला है, उसके बाद उन्होंने एग्जिस्टिंग मार्केट कैप से कंपेयर करके गेन या लॉस भी निकाल दिया है, जो मेरी ओपिनियन में निकालने की जरूरत नहीं है। अगर उन्होंने सिर्फ इतना पूछा है तो बस इतना ही निकाला जाता है, ठीक है। बट स्टडी मटेरियल में एक्सप्लेनेटरी पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने दे दिया होगा, राइट। बट मार्किंग स्कीम में मार्क्स उन्हीं चीजों के होते हैं जो पूछी गई है, ठीक है। और ये पूछी तो रहे बाद में एग्जैक्टली, तो वहां पर हो ही जाएगा, ठीक है। तो हम ऐसा नहीं कर पाएंगे, मतलब आप एग्जाम में ऐसे कैसे ध्यान रखोगे कि अभी ये भी करना है, तो नहीं करना है, ठीक है।
हाँ जी, थर्ड पॉइंट के बाद अब हम फोर्थ पॉइंट करते हैं और फोर्थ पॉइंट में हमें क्या निकालना है, profit accruing to the share holders of both the firms निकालना है। तो उसके लिए पहले पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस निकालना है। अच्छा निकालना क्या हो तो मालूम ही है, 39.6, बस सीधे अपन तो अपना स्टेटमेंट बनाते हैं, है ना। Statement showing gain oblique loss या फिर profits accruing to the share holders. Okay, particulars आ जाएगा, एक तरफ आ जाएगा रामा लिमिटेड एक्वायरर और एक तरफ आ जाएगा कृष्णा लिमिटेड टारगेट। चलिए पूरा ना आपको प्रेजेंटेशन एकदम क्लियर है। क्या लिखे सबसे पहले बताइए, post merger market price. So post merger market price है 39.62, है ना। और इनफैक्ट उसके लिए हम लिखते हैं एडजस्टेड मार्केट प्राइस, लेकिन अभी कुछ करना ही नहीं है क्योंकि स्वैप रेशियो ही वन इज टू वन है। Now we are going to compare it with pre merger market price, क्योंकि गेन या लॉस निकालना है। तो रामा लिमिटेड की प्री मर्जर मार्केट प्राइस कितनी दे रखी क्वेश्चन ने, 35। अच्छा दोनों की 35 दे रखी, ठीक है। ये आ जाएगा gain oblique loss per share 4.62। दोनों को यार मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है, ईपीएस में तो एक को फायदा हो रहा था एक को नुकसान हो रहा था, और मार्केट प्राइस में दोनों को फायदा हो रहा है, ऐसा कैसे? पी रेशियो, क्योंकि ईपीएस में ना कोई सिनर्जी विनर्जी थी नहीं, तो एक का फायदा हुआ तो दूसरे का नुकसान हो गया। लेकिन जब हम मार्केट वैल्यूज तक गए तब तक पी रेशियो सेम होने की बात हो गई, और उसका पहले 10 था पर अब उसका भी कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा, मतलब फायदा आ गया और फायदे में दोनों को फायदा हो गया। Is that clear? Okay, हाँ जी, gain oblique loss per share आ गया। अब आगे बताइए, multiply by number of shares, 4 lakh और 2 लाख, ये आ जाएगा टोटल गेन ऑब्लिक लॉस कितना, 18,48,000, 9,24,000। और हम एक काम और करेंगे, एग्जाम में इन दोनों को ऐसे क्लब करके लिख देना, तो ये आ जाएगी ओवरऑल सिनर्जी।
ये overall synergy in market value है, कितने रुपीस हैं? 2772, ठीक है। वो उससे टैली भी हो रहा है जो उन्होंने उधर लिखा था 2772, है ना। अच्छा, हम भी चाहें तो 2772 को रिकंसाइल कर सकते हैं। मालूम ये 2772 कैसे आया है ना, रुपीज सेवन लाख इंटू फोर, और वो फोर आप कैसे बोल रहे हो, फोर्टीन माइनस टेन, कि पहले कृष्णा का पीई रेशियो टेन हुआ करता था, लेकिन रामकृष्ण बनने के बाद उसका भी पीई रेशियो कितना हो जाएगा, फोर्टीन, यानी फोर टाइम्स का इजाफा होगा। तो देखो यही आ रहा है, मतलब वो आप समझ रहे राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस आएगा, है ना। वो आईसीआई का खुद का ही आता है, देख लो ना, उन्होंने खुद ने ही 2772 लिखा है। ये मैं आंसर आपको बता देता हूँ ना, उन्होंने भी 2772 लिखा है, राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस आएगा, ठीक है। ये देखो अपना आंसर टैली हो रहा है 1848 और 924, ये 1848 और 924, ठीक है। अब जैसे उन्होंने इस क्वेश्चन में टोटल का भी कॉलम बना दिया, किसी में क्या करेंगे किसी में क्या करेंगे, आप उन सारी एक्स्ट्रा चीजों को इग्नोर करना, ठीक है। चलिए दोस्तों, ये हमने क्वेश्चन नंबर टू भी कर लिया है। अब हम करते हैं हमारा next question, question number three. Question number three comes from study material और दो बार एग्जाम में भी आ चुका है। आप समझ रहे हो अपन कैसे पढ़ेंगे चीजों को। अपन पहले जो सब होने वाला ना क्वेश्चन में, वो तो सब हम पहले एग्जाम्पल में सब कर चुके होंगे। क्वेश्चंस मियरली हमारे प्रैक्टिस पॉइंट ऑफ व्यू से, application of knowledge point of view से होंगे। और एक वो जो छोटी छोटी गलती फिर क्वेश्चन करते वक्त हो जाती है, जैसे आपने रामा कृष्णा को कृष्णा रामा पढ़ लेते, ऐसी छोटी छोटी चीजें वहां पर इंप्रूव होंगी, ठीक है। आ रहे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री में, XYZ Limited is considering merger with ABC। अब सब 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 ध्यान देना हाँ कि कौन अक्वायरर है और कौन टारगेट है, है ना। So XYZ is considering merger with ABC. XYZ Limited shares are currently traded at rupees 20. It has two lakh fifty thousand shares outstanding and its earnings after taxes amount to rupees 5 lakh. ABC Limited has इतने shares outstanding, market price 10 और EAT कितना वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब समझ रहे हो इस क्वेश्चन में उन्होंने थोड़ा सा रंग क्या बदल दिया, अभी तक वो इंफॉर्मेशन हमें टेब्यूलर फॉर्मेट में दे रहे थे, इस बार लैंग्वेज के फॉर्मेट में दे दिए, ठीक है। The merger will be effected by means of a stock swap, यानी शेयर्स टू शेयर्स का उनका एक्सचेंज रेशियो होने वाला है, ठीक है। ABC Limited has agreed to a plan under which XYZ Limited will offer the current market value of ABC Limited's shares. मुझे पहले तो ये बताओ कि भाई अक्वायरर कौन है। XYZ यहां पर अक्वायरर है, बिकॉज ABC ने अग्री कर लिया है to a plan under which XYZ will offer the current market, यानी XYZ is going to offering, which means XYZ is the acquirer. ये XYZ हो गया एक्वायरर, ठीक है।
और ये बोला क्या है यार, will offer the current market value of ABC limited shares. इस सेंटेंस का मीनिंग होता है कि जो इनका स्वैप रेशियो है ना, वो मार्केट प्राइसेस के बेसिस पर डिसाइड होगा, ठीक है। ये इस सेंटेंस का मीनिंग होता है that XYZ will offer the current market value of ABC limited shares का मीनिंग है कि उनकी जो मार्केट प्राइस है हम उसके बेसिस पर उनको एक्सचेंज रेशियो तय कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मार्केट प्राइसेस साफ साफ लिखी है क्या? हाँ, XYZ का जो शेयर है वो 20 पे चल रहा है और ABC का शेयर 10 पर चल रहा है, तो 10 बाय 20 ना, टारगेट डिवाइडेड बाय एक्वायरर, 0.5 आ जाएगा यहां पर स्वैप रेशियो, ठीक है। अब आपको एक बात और बता देता हूं दोस्तों, कभी-कभी ऐसा होगा कि ICI स्वैप रेशियो ही नहीं देगा क्वेश्चन में, यानी ये तो चलो ये लोग शरीफ थे जो इन्होंने यहां पर बोल दिया कि ये क्या होगा, ये लिखेंगे ही नहीं कि स्वैप रेशियो क्या है, बस बोल देंगे कि the merger will be effected by means of a stock swap, यानी शेयर्स एक्सचेंज होंगे, कैश ऑफर नहीं, शेयर्स एक्सचेंज होंगे। और सीधे ही आपसे पूछ लेंगे आप बताओ गेन या लॉस कितना है, व्हाटएवर व्हाटएवर कितना, और स्वैप रेशियो ही नहीं देंगे क्वेश्चन। डिफॉल्ट अजम्पशन क्या है? अगर स्वैप रेशियो क्वेश्चन ना देवे तो आपको स्वैप रेशियो तो लगेगा ही ना कोई सा भी कैलकुलेशन करने के लिए। तो आप स्वैप रेशियो का डिफॉल्ट अजम्पशन क्या है बता सकते हैं आप? मार्केट प्राइस, वन is to one कभी नहीं, मार्केट प्राइस। हम सोचो ना रियल वर्ल्ड में क्या होगा, जो सबसे फेयर काम है वो तो है मार्केट प्राइसेस के रेशियो में एक्सचेंज करो, क्योंकि मार्केट प्राइसेस में सब समा गया है। आपकी मार्केट प्राइसेस में आपका सारा सच है, हमारी मार्केट प्राइसेस में हमारा सारा सच है, उस रेशियो पर एक्सचेंज कर लो। तो if question is silent then default swap ratio is based on market price, ठीक है। लिखवाऊंगा मैं ये सारी चीजें, आप चिंता मत करना, ये सब मैं लिखवाऊंगा, है ना, पॉइंट्स टू रिमेंबर में, ठीक है। दोस्तों यहां पर भी वैसे भी उन्होंने दे दिया है मार्केट प्राइसेस, तो स्वैप रेशियो आ गया हमारा कितना, 0.50। अब देखिए हमें क्या-क्या चीजें करनी। What is the pre merger EPS and P ratio of both the company, यूं कर लेंगे, यूं क्या पूछ रहे हो, प्री मर्जर ईपीएस और, और पोस्ट मर्जर पूछ रहे हैं, प्री पूछ रहे हैं, प्री यूं निकाल लेंगे दोस्तों। यहां पर आप देखिए शेयर में, हाँ ये देखो ना, अर्निंग्स आफ्टर टैक्सेस है 5 लाख और divided by number of shares, answer बोलो ईपीएस का 2 रुपीस, है ना। और इसका भी ईपीएस निकाल देते हैं, 1,25,000 का अर्निंग्स और 1,25,000 शेयर्स, 1 आ गया, ये आ गया ईपीएस। अब क्या निकालना है, पीई रेशियो। इंसान के पास मार्केट प्राइस है कितनी है, मार्केट प्राइस 20, और अब भी अब भी ईपीएस निकाला 2, कितना आ गया पी रेशियो 10 टाइम्स। और इसका मार्केट प्राइस है 10 और इसका ईपीएस था 1, ये सेम आ गया 10। और अब देखो दोनों का पी रेशियो 10 10 चल रहा है, तो अब इनके मर्ज होने से क्या पीई रेशियो में कोई इजाफा वाली सिनर्जी आएंगी या नहीं आएंगी? वो वाली नहीं आएंगी अभी, ठीक है, ओके।
सेकेंड पॉइंट क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, ये हो गया फर्स्ट पॉइंट जो इसके मार्क्स थे, मान लो कि आठ मार्क का क्वेश्चन है, इसके फर्स्ट पॉइंट के मान लो टू मार्क्स थे तो मिल गया आपको आधा इसका आधा इसका, ऐसे करके टू मार्क्स मिल गए। समझ रहे हैं आप, पूरा स्कोरिंग है, खाने को आठ में से आठ। Second point, if ABC Limited's PE ratio is 6.4, what is the current market price? Answer बोलो आप तो, आंसर 6.4, क्योंकि यहां पर एक्सवाईजी की बात हो रही है, एबीसी की, एबीसी, और एबीसी का अगर वो बोल रहे हैं कि अगर उसका पी रेशियो 6.4 है तो बताइए उसकी मार्केट प्राइस क्या, तो P ratio into EPS, 6.4 into EPS कितना था इनका, वन रुपी था, ये आ गई मार्केट प्राइस कितने, 6.4। Is that clear? ठीक है, चलिए एक और चीज हमसे ये लोग क्या पूछ रहे हैं, what will be XYZ Limited post merger EPS be. यहां पर आपको एक्सवाईजी लिमिटेड का क्या निकालना है, पोस्ट मर्जर ईपीएस, यानी मर्जर के बाद का ईपीएस निकालना है। बता दीजिए दोस्तों मर्जर के बाद का ईपीएस आखिर कितना आता है, आप अपने हिसाब से बता दीजिए कितना आ रहा है। पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालना है, टू रुपीज आ रहा है answer. Is that clear, right? देखिए दोस्तों कैसे करेंगे हम यहाँ पर, हमें तो पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालना है, तो पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालने के लिए हम दोनों की कमाई जोड़ लेंगे। तो एक्वायरर की इनकम कितनी है, फाइव लाख प्लस टारगेट की इनकम है वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, क्योंकि सिनर्जी इन अर्निंग नहीं बोला है तो नहीं होती है, ठीक है। Divided by N plus delta N, N number of shares यानी एक्वायरर के shares two lakh fifty thousand shares plus delta N यानी कितने शेयर्स इश्यू होंगे, तो टारगेट के कितने शेयर्स हैं, one lakh twenty five thousand shares है, इंटू स्वैप रेशियो कितना निकाला था, पॉइंट फाइव, यानी कितने, sixty two thousand five hundred shares. दोस्तों आंसर निकाल लीजिए, कितना आ रहा है आंसर, टू रुपीज आ रहा है, ये गलत आंसर है।
मार्केट प्राइस चेंज हो जाएगी।
क्योंकि मतलब देखो, एक तो होता है कॉन्सेप्ट सीखना, दूसरा होता है उस कॉन्सेप्ट को ये जो क्वेश्चन खेल खेलता है ना हमारे साथ एग्जाम में, उस पर करेक्ट ढंग से अप्लाई करना। दोस्तों यहां पर जो आपने स्वैप रेशियो लिया है ना पॉइंट फाइव, ये उस जमाने का है। कैसे निकाला था? चलो पॉइंट फाइव बताओ कैसे निकाला था स्वैप रेशियो, कैसे निकाला था? Market price of target upon market price of acquirer, ten rupees divided by twenty rupees. ये स्वैप रेशियो जो पॉइंट फाइव है ना, ये आपने उस जमाने में निकाला था जब टारगेट की मार्केट प्राइस टेन रुपीज थी और थी। लेकिन एग्जाम में तो आपको मालूम है ना, जो आप पॉइंट कर रहे हो उस पॉइंट में उन्होंने मार्केट प्राइस सेम रखी है, चेंज करवा दी, चेंज कर। क्या फर्ज बन रहा अब आपका कि यहां पे कोई उन्होंने लिख के तो दिया ही नहीं था कि पॉइंट फाइव है स्वैप रेशियो, उन्होंने तो स्कीम बताई थी। स्कीम, स्कीम क्या थी? मार्केट प्राइस के बेसिस पर तय होगा। और अब मार्केट प्राइस क्या है? सिक्स पॉइंट फोर है, ठीक है। तो अब स्वैप रेशियो क्या होगा? Six point four by twenty point three two, उससे करेंगे, ठीक है, है ना, समझ रहे हो आप चीजें, ठीक है। चलिए, तो इसलिए वो जो प्रैक्टिस क्वेश्चन हम कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं कि थोड़ा सा क्वेश्चन के ढंग में हम ढल जाएं, है ना दोस्तों। तो आपने वो वहां वो यूं तो आपने बिल्कुल सही करा था, five lakh plus one lakh twenty five thousand divided by two lakh fifty thousand plus forty thousand, answer बोले टू पॉइंट वन सिक्स, है ना। मतलब अगर टू डेसिमल पर राउंड ऑफ करो तो ये देखो ना यार, two point one six is the correct answer. बस इतनी सी बात ध्यान रखनी ना। अब आईसीआई कहीं पर गलत थोड़ी ना ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे तो उन्होंने तो आपको मार्केट प्राइस चेंज करवा दी उस पॉइंट में, तो अब जब उस पॉइंट में मार्केट प्राइस चेंज हो गई ना तो उस हिसाब से सारी चीजें चलेंगी। और उन्होंने यहाँ पे पॉइंट फाइव छाप के नहीं दिया था स्वैप रेशियो, उन्होंने तो सिर्फ स्कीम दी थी कि स्वैप रेशियो कैसे तय होगा based on current market price, and now the market prices have changed, so you would need to calculate swap ratio over here, ठीक है। हाँ जी, अब हमसे थर्ड पॉइंट में क्या पूछा जा रहा है? What would be the gain और लॉस इन सेकंड अबव। हमसे फायदा या नुकसान, ओ यार करते तो हैं हम फायदा या नुकसान। आ, किन दो चीजों को कंपेयर कर लेंगे? Post merger EPS versus pre merger, और टारगेट के केस में वो Equivalent, adjusted, is that clear, है ना? ओके, यहां पर हाँ, अब देखो एक और चीज कि क्या यहां पर हम अर्निंग्स को कंपेयर करेंगे या फिर हम यहां पर मार्केट वैल्यूज की टर्म्स में गेन या लॉस निकालेंगे? मार्केट वैल्यूज। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप गलत हैं, क्योंकि इन्होंने साफ-साफ वर्ड क्या लिखा है वो देखना। What would be the gain और लॉस बोला है इन सेकंड अबव। तो सेकंड पॉइंट में उन्होंने आपसे क्या पूछा है? Final number, post merger EPS पूछा है ना, तो अब आपको पोस्ट मर्जर ईपीएस यानी अर्निंग्स की टर्म्स में गेन या लॉस निकालना है। एक मिनट, कोई चिंता वाली बात नहीं, आप अगर एग्जाम में बैठे होते ना तो भी I am very sure कि आप यहां पर अर्निंग्स की टर्म्स में ही निकालते हैं। क्यों मालूम है? क्योंकि मैं जब आपको वो नहीं पॉइंट्स टू रिमेंबर, तो वो पॉइंट्स टू रिमेंबर के अंदर ना मैं ऐसा सब लिखवा देता हूं। ये देखो मैंने यहां पर क्या लिखवाया पॉइंट्स टू रिमेंबर में, ए, अभी आपको नहीं लिखवा, अभी आपको लिखवाऊंगा, ये मेरी राइटिंग है। If question is silent about how gain or loss to be calculated to the shareholders, whether in terms of earnings या फिर in terms of market value, then simply look at the previous point calculation कि previous point में आखिर आपने किया क्या है। If previous point asked us to calculate post merger EPS, if previous point asked us to calculate, हाँ अगर यही इस क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन हमसे पूछ लेता बताओ कि पोस्ट मर्जर, तो फिर हम समझ जाते बस आप गेन या लॉस किसमें चाहते हैं हमसे, मार्केट वैल्यू, है ना। तो ये सारी वो हिंट्स होती है जो हमें क्वेश्चन में कैच करनी पड़ती है ताकि हम वो करें जो वो चाहते हैं, ताकि आपको वो मिले जो आप चाहते हैं। तो दोस्तों यहां पर गेन या लॉस किस टर्म्स में कैलकुलेट कर लेंगे, अर्निंग्स की टर्म्स में, है ना। ओके, आता है सबको अर्निंग की टर्म में गेन या लॉस कैलकुलेट करना। पोस्ट मर्जर या adjusted EPS compared with pre merger will get the answers, है ना, बड़ी बात नहीं, यूं कर लेंगे अभी, राइट। ओके, फोर्थ पॉइंट क्या पूछ रहे हैं question, what should be the exchange ratio, है ना, स्वैप रेशियो पूछ रहे हैं हमसे। If the XYZ Limited's pre-merger and post-merger EPS are to be the same, यानी ये चाहते हैं कि XYZ का जो पोस्ट मर्जर ईपीएस और प्री मर्जर ईपीएस हो वो बिल्कुल सेम हो, तो क्या होना चाहिए, स्वैप रेशियो। ठीक है, कैसे निकाल लेंगे हम इसे?
है ना, दो तीन तरीके आंसर सेम आएगा। सबसे पहला तो तरीका है कि ना पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूला यूज कर लो और उसमें सेट क्या कर दो, जो जो प्री मर्जर ईपीएस है ना वो सेट कर दो कि जो अक्वायरर का प्री मर्जर है हमें तो वही पोस्ट मर्जर ईपीएस चाहिए, और निकाल लो स्वैप रेशियो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। या फिर यहां पर आप ना सीधे वो वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हो, स्वैप रेशियो का फॉर्मूला, उससे भी आंसर सेम आ जाएगा, ठीक है। क्यों आएगा वो मैं समझा दूंगा क्वेश्चन करते वक्त, है ना। दोस्तों यहां पर आप एक बात बताइए, अब जो आप स्वैप रेशियो यूज करेंगे वो पॉइंट थ्री टू जो आपने यहां निकाला था वो यूज करेंगे, या फिर जो पॉइंट फाइव हमने यहां ओरिजिनल क्वेश्चन में निकाला था वो यूज करेंगे? एक बात बोलूं, सवाल ही गलत पूछ रहा हूं, निकालना ही स्वैप रेशियो है। अरे ना पॉइंट थ्री टू यूज करेंगे ना पॉइंट फाइव, हमें तो हमें खुद ही क्या निकालना है, तो कुछ भी यूज नहीं करेंगे। Is that clear? ठीक है, चलिए दोस्तों क्यों ना हम इस क्वेश्चन को लिखकर कर ले, हालांकि फॉर्मेलिटी है, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री दोस्तों हम लिखकर कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस बनेगा हमारा और पूरा पूरा आप लोग सही करवाना है यार। आप अज्यूम कर लो कि आप एग्जाम में बैठे हो और यही क्वेश्चन आपको छप गया है, पांच नंबर के लिए मान लो ये क्वेश्चन आ गया, पूरे पांच में से पांच लाने। बताएंगे दोस्तों, रणनीति बताइए आपकी। What is the pre merger EPS and P ratio ना। तो एक काम करते हैं ना, एक कॉलम बना लेते हैं एक्स वाई जी का, एक कॉलम बना लेते हैं एबीसी का, वो सारा डेटा यहां पर लिख लेते हैं। बोलते जाइए दोस्तों, बोलते जाइए। सबसे पहले क्या है, मार्केट प्राइस निकालनी है ना, दे रखी है नहीं तो मार्केट प्राइस से क्यों चल रहे हो? पहले तो ईपीएस पे उन्होंने ईपीएस पूछा है ना, तो पहले तो ये दो चीजें लिखेंगे ना, ईएटी और नंबर ऑफ शेयर्स डिवाइड करके लिखते जाते हैं, जो उन्होंने पहले पूछा वो निकाल देते हैं, ठीक है। तो ईएटी उन्होंने कितना दिया था, फाइव लाख और वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, है ना। और अब हम उसे डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर्स। यहां पर है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स और यहां पर है वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। ये आ गया हमारा ईपीएस। सर एग्जाम में से शॉर्टकट यूज कर सकते हैं क्या? ईएटी या पूरा लिखना पड़ेगा अर्निंग्स आफ्टर टैक्सेस? इसके कोई नंबर नहीं मिलते आपको। वो एग्जामिनर की नजरें देखते भी नहीं कि आपने क्या लिखा, ईएटी लिखा चाहे पीएटी लिखा, वो ये चेक कर दिए, ठीक है। तो आप शॉर्टकट्स यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। जो कॉमनली नोन शॉर्टकट है, ईएटी हर कोई जानता है, ठीक है। तो जो कॉमनली पॉपुलर शॉर्टकट्स हैं वो एग्जाम में यूज किए जा सकते हैं, करने पड़ेंगे नहीं तो पेपर छूट जाएगा। हाँ जी, अब मार्केट प्राइस भी लिख दूं, ट्वेंटी रुपीज और टेन रुपीज। तो देयरफॉर पीई रेशियो होता है मार्केट प्राइस अपॉन ईपीएस। ये आ जाता है टेन टाइम्स और ये फिर से आ जाता है टेन टाइम्स। ठीक है, चलो फर्स्ट पॉइंट ही हो गया यार, बातों बातों में वक्त कहाँ निकल गया दोस्तों आपके साथ पता ही नहीं चला। तो अब अपन आ रहे हैं सेकंड पॉइंट है ना। सेकंड पॉइंट में क्या कैलकुलेट करना है हमें? पहले करंट मार्केट प्राइस कैलकुलेट करनी है अगर पीई रेशियो 6.4 है। So current market price if PE ratio is equal to 6.4 times, तो हम्म, अच्छा किसके लिए करंट मार्केट प्राइस कैलकुलेट करनी? Current market price of ABC है ना। तो पीई रेशियो है 6.4 टाइम्स और उसका ईपीएस है वन रुपी, तो 6.4 आती है करंट मार्केट प्राइस। हाँ, जो इंपॉर्टेंट काम करना है वो ये है कि इस मार्केट प्राइस के बेसिस पर हमें नया स्वैप रेशियो निकालना है और फिर उसकी मदद से पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालना है, राइट। तो therefore swap ratio is equal to market price of target upon market price of acquirer. Target का मार्केट प्राइस है 6.40 और एक्वायरर का 20 है ना, ओके 20, ये आता है 0.32। अब निकाल लेते हैं यहाँ पर पोस्ट मर्जर ईपीएस। तो पोस्ट मर्जर ईपीएस, अब चाहो तो फॉर्मूला लिखो, नहीं भी लिखोगे एग्जाम में तो भी चलेगा। आईसीएआई खुद ही कई बार फॉर्मूला लिखता ही नहीं, सीधे डेटा डालता है, आंसर निकालता है। जैसे इस क्वेश्चन का मैं आपको प्रेजेंटेशन शो करूंगा तो उन्होंने कोई पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूला वॉर्मूला नहीं लिखा, वो बच्चों वाली बात होती है। हाँ जी, तो earnings after taxes of acquirer कितना है? 5 लाख plus 1,25,000 divided by n number of shares हैं, है ना, 2,50,000 प्लस, है ना, तो ऐसा लिख देते ना 1,25,000 इंटू पॉइंट थ्री टू, हम्म, कितना बता रहे हो? और यहाँ पर मतलब फाइनल आंसर 2.16, आ, 15455 आ रहे हैं क्या? तो जो मैं रिकमेंड करता हूं ना तरीका वो ये है कि 2.1555 लिख दो और फिर अप्रॉक्स का साइन बनाकर 2.16 लिख दो, ताकि दोनों बात हो जाए। हमने थोड़े ज्यादा डिजिट भी शो कर दी अगर आपको वो है तो, और हमने राउंड ऑफ भी कर दिया, राइट। चलिए दोस्तों ये निकाल लिया हमने पोस्ट मर्जर ईपीएस। और क्या यही पूछा था उन्होंने सेकंड पॉइंट में? यस, यानी ये नंबर भी पक्के हुए। अब थर्ड पॉइंट उन्होंने पूछा है what would be the gain और लॉस इन सेकंड अबाव, और मैं आपको वो नोट लिखवाऊंगा, आप उसकी चिंता मत करना। अभी आपको समझ रहा है कि अगर पिछले पॉइंट में पूछा ही पोस्ट मर्जर ईपीएस है तो अगले पॉइंट में गेन या लॉस निकलता ही अर्निंग की टर्म्स में। अगर यही पिछले पॉइंट में पूछ लेते पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस क्या है तो फिर गेन या लॉस निकलता कंफर्म मार्केट प्राइसेस की टर्म्स, मार्केट वैल्यूज की टर्म्स। तो इसके प्रेजेंटेशन को लेकर तो जरा भी चिंता नहीं होगी आपको थर्ड पॉइंट का, वो अपन अपना स्टेटमेंट बनाते ही हैं। Statement showing gain oblique loss to the shareholders. कभी-कभी जब ये पेपर वेपर लेंथी होता है ना तो बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, हेडिंग वेडिंग भी इग्नोर कर देते हैं कि हेडिंग जाने दो, लिखेगा कौन, टाइम वेस्ट होता है एग्जाम में, तो यार आपका एक एक सेकंड भी कीमती होता है। तो आप ना ऐसा भी कर सकते हो क्योंकि उसके भी कोई नंबर तो है नहीं, है ना। हालांकि एस एफ एम ए एफ एम के पेपर में ऐसा होता नहीं कि टाइम की शॉर्टेज आ जाए, मतलब ये बहुत आराम से मैनेज होता है paper, well with in time आपका पूरे 100 नंबर का अटेम्प्ट हो जाता है हमारा। एएफएम का पेपर उतना लेंदी कभी नहीं आता। चलिए दोस्तों पार्टिकुलर्स लिखते हैं और एक्वायरर और टारगेट वर्ड भी यूज कर सकते हो, चाहो तो कंपनी का नाम भी लिख सकते हो, X Y Z A B C. Okay, क्या लिखें? पोस्ट मर्जर ईपीएस, और यहां पर नीचे वाली लाइन में लिख देंगे एडजस्टेड ईपीएस। अब तो हमें ध्यान ही रह गई ना सारी चीजें कि ऐसा ही होता है, और फिर उसको कंपेयर कर लेंगे प्री मर्जर ईपीएस। तो प्री मर्जर ईपीएस इसका 2 था और उसका 1 था, और पोस्ट मर्जर ईपीएस आ रहा था 2.16, और इधर एडजस्टेड ईपीएस के लिए, अरे अब आप 2.16 को इंटू पॉइंट फाइव का स्वैप रेशियो करोगे into point three two, point three two, right. बहुत ऑब्वियस सी बात है ना, मतलब मुझे पूछना भी नहीं चाहिए था इसका।
कितना आ रहा है? Point six nine one two है ना। पॉइंट सिक्स नाइन भी लिखकर कर सकते हो, कोई लोड वाली बात नहीं। Point six nine one two भी लिख दोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फ्रैक्शनल डिफरेंसेस टॉलरेबल होते हैं एग्जाम्स में। अब ये आता है गेन ऑब्लिक लॉस पर शेयर, तो ये आता है 0.16, ओके, और यहाँ तो लॉस हो रहा है यार, 0.3088 का लॉस आ गया पर शेयर। इसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ शेयर्स, तो एक्वायरर के हैं 2,50,000 शेयर्स और टारगेट के हैं 1,25,000 शेयर्स, तो ये आ जाता है टोटल गेन ऑब्लिक लॉस 40,000 और 38,600, ठीक है। अब देखा जाए ना तो इन दोनों को जब हम सम अप करेंगे तो यूं आएगा तो 1600 रुपए, बट प्रैक्टिकली वो जीरो रुपीज है, क्योंकि अर्निंग में कोई सिनर्जी थी ही नहीं, है ना। अब मैं आपको ना इन्हीं का ही सब, अ, प्रेजेंटेशन और ये सब बता, देखो ये स्टडी मटेरियल का ही क्वेश्चन है, लेटेस्ट आपका एएफएम के स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है। इसका प्रेजेंटेशन देखना मैं आपके सामने फ्लैश कर रहा हूं, और प्रेजेंटेशन आपके नोट्स में पीछे भी दे रखे हैं, मतलब जो जहां आपका चैप्टर खत्म हो रहा है ना क्वेश्चन, उसके पीछे सोल्यूशन सारे छपे हुए, सारे क्वेश्चन के, है ना, कोई चीटिंग करके वहां से कभी आंसर देना मत। ये देखो इनके प्रेजेंटेशन में भी यहाँ पर आ रहा है 40,000 और 38,600, वो बोलते कर दो ना जो आ रहा है वो, है ना, मतलब you don't need to accounts के जैसा वो मैच करना, एग्जैक्ट एक रुपए का डिफरेंस नहीं आना, ये एफएम है, राइट, यहाँ पे डिफरेंस चलेगा। देखो अच्छा ये देखो इस बार इन्होंने गेन या लॉस का प्रेजेंटेशन बिल्कुल वैसा करा है जैसा हम करते हैं, तो इनका ना प्रेजेंटेशन थोड़ा थोड़ा वेरी करेगा क्वेश्चन टू क्वेश्चन, हमें one of the presentation follow करना है, ठीक है, ओके। दोस्तों बातों ही बातों में थर्ड पॉइंट भी हो गया। फोर्थ पॉइंट हमसे क्या पूछ रहे हैं ये लोग, स्वैप रेशियो, एक्सचेंज रेशियो पूछ रहे हैं, और कंडीशन क्या डाल दी है कि एक्सवाईजी यानी एक्वायरर का जो ही प्री मर्जर ईपीएस है सो ही उसका पोस्ट मर्जर ईपीएस होना चाहिए। इसे प्रेजेंटेशन करने के अगेन हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं। एक तरीका यह है कि पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूला लिख दो और सेट कर दो पोस्ट मर्जर ईपीएस, है ना, उससे कर लेते हैं पहले, ठीक है। So we know that post merger EPS is equal to earnings after taxes of acquirer plus earnings after taxes of target divided by n plus delta n. और यहाँ पर acquirer का कितना earnings after taxes? 5 lakh plus 1,25,000 और divided by n number of shares तो हमें मालूम है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, है ना। और डेल्टा एन शेयर्स के लिए दोस्तों one lakh twenty five thousand into swap ratio, और इस तरफ पोस्ट मर्जर ईपीएस कितना सेट कर देंगे, टू रुपीज। बस एक ही अननोन वेरिएबल है, यूं सॉल्व कर देंगे। तो इस चीज को ना यहां पर लाकर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये बन जाएगा five lakh plus two lakh fifty thousand S R is equal to six lakh twenty five thousand. यानी देयरफॉर स्वैप रेशियो कितना आता है, पॉइंट फाइव जीरो, राइट, वही point five is to one, है ना। ओके, एक तरीका हमारे पास सॉल्व करने का ये है। ऑल्टरनेटिवली मैं बोलूँ ना आपको, तो हम यहाँ पर अगर स्वैप रेशियो का फॉर्मूला भी लगाते ना तो भी सेम आंसर आता। लगा के देख लेते हैं आंसर सेम आता है क्या। तो स्वैप रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, आ, है ना, टारगेट का ईपीएस अपॉन अक्वायरर का ईपीएस। टारगेट का ईपीएस था वन रुपी, अक्वायरर का था टू, आंसर कितना आया पॉइंट फाइव, है ना। आप जानते हो यहां पर सेम आंसर क्यों आ रहा है, क्योंकि अर्निंग में कोई सिनर्जी नहीं है। क्योंकि अर्निंग में कोई सिनर्जी नहीं है तो ये फॉर्मूला क्या करेगा, फेयर काम करेगा, दोनों को जीरो जीरो प्रॉफिट पर लाकर रखेगा, और जीरो जीरो प्रॉफिट पर लाकर रखेगा तो अक्वायरर का पोस्ट मर्जर ईपीएस वही आ जाएगा जो उसका प्री है। यही दोस्त अब गहरी बात, यही अगर इस क्वेश्चन में बोलते थे कि पंद्रह हजार रुपए की सिनर्जी अर्निंग में, तो बताइए हमारा पहला वाला तरीका सही होता या ये स्वैप रेशियो वाला तरीका सही होता? फर्स्ट वाला, पहला वाला, राइट, क्योंकि फिर वो तो वही काम करता है कि पोस्ट मर्जर ईपीएस टू ही लाकर देता है, क्योंकि क्वेश्चन ने लैंग्वेज ही लिखी थी कि हमें सेम चाहिए, ठीक है। अगर हम उस केस में स्वैप रेशियो का फॉर्मूला लगा देते ना तो वो क्या करता, डिस्ट्रीब्यूट करवा देता सिनर्जी, और फिर सेम कहां आता ईपीएस, ठीक है, है ना। तो यहां पर ये वाला तरीका भी चलेगा, हमारा स्वैप रेशियो वाला तरीका भी चलेगा इस क्वेश्चन में, क्योंकि सिनर्जी नहीं है। देखिए ना आईसीआई का सोल्यूशन क्या है, उन्होंने यहां पर पॉइंट फाइव तो निकाल ही लिया आंसर, और बाद में उन्होंने यहां पर एक सेंटेंस और लिख दिया, alternatively EPS based swapping will lead to no loss of EPS after merger. तो वो यहां चल रहा है, बाकी नहीं चलेगा, है ना। क्या क्लियर है बोलो, ठीक है। चलिए दोस्तों ये हमने क्वेश्चन नंबर थ्री किया, क्यों ना एक छोटा सा ब्रेक ले लें और फिर उसके बाद और हमारा कारवां आगे बढ़ाएंगे।
चलिए गाइस वेलकम बैक। हम पढ़ रहे थे Mergers Acquisitions, जिसमें हमने कॉम्प्रिहेंसिव एग्जांपल भी कर लिए थे और हमने क्वेश्चंस क्वेश्चन नंबर 3 तक तो कर लिए थे, राइट। अब कुछ कुछ क्वेश्चन नंबर 3 तक जब हम कर रहे थे तो कुछ कुछ चीजें थी जो हमने देखा कि, कि क्वेश्चन हमें कॉन्सेप्ट के अलावा और कहाँ घुमा सकता है, राइट। जिसमें हमने सबसे पहली चीज देखी थी कि क्वेश्चन हो सकता है कॉलम की सीक्वेंस ही चेंज कर दे, राइट। जैसे कि मैं यहां पर आपको बताता हूं कि ये देखिए पॉइंट्स टू रिमेंबर के अंदर मैंने क्या लिखा हुआ है। You have to pay special attention to the column in which acquirer and target company's data is written. वो रामाकृष्ण वाले क्वेश्चन में हुआ था, राइट। तो उसी तरीके से दोस्तों ये जो पॉइंट्स टू रिमेंबर है ये क्यों ना हम एक काम करें, हम हमारी कॉन्सेप्ट कॉपी के अंदर एक एक करके इनको लिख लें, राइट, ताकि जब आप आखिरी दिन रिवाइज करोगे तो वैसे कोई स्कोप नहीं बचेगा कि हमारे साथ कहाँ एग्जाम में धोखा हो सकता है। जो जो सब पॉसिबल हो सकता है वो सब हम पहले से ही लिखकर जा रहे हैं, राइट, देखकर जा रहे हैं। तो कॉन्सेप्ट कॉपी में आप आएंगे और कॉन्सेप्ट कॉपी में हम आ रहे हैं पॉइंट्स टू रिमेंबर में, है ना। ये थोड़ी सी स्विचिंग चलेगी क्लास में, मतलब concept copy, solutions copy, but ultimately ये ज़्यादा बेहतर है। मैं ये भी रिकमेंड नहीं करता हूं कि आप एक ही कॉपी के अंदर आधा शुरुआत में कॉन्सेप्ट लिख लो और फिर आखिरी के 200 पेज में सॉल्यूशन, नहीं, पूरी सेपरेट कॉन्सेप्ट कॉपी, राइट।
चलिए, तो फर्स्ट कॉन्सेप्ट है <clears throat> पे स्पेशल अटेंशन टू, क्या था वो, पे पे special attention to column in which, है ना, information about acquirer and target is given. Question may prank us by writing, prank ही करने ये लोग और तो क्या। Question may prank us by writing targets information in the first column. और ऐसा प्रैंक आईसीआई दो क्वेश्चंस में कर चुका है अभी तक में। रेफरेंस है हमारा क्वेश्चन नंबर टू जिसके अंदर की ऐसा हुआ है, है ना। और एक इसी के जैसा एक और क्वेश्चन था, उसमें भी उन्होंने ऐसा ही प्रैंक किया है। हाँ जी। So you have to pay special attention to the column in which information is given. Question में prank us by writing target का information in the first column, क्योंकि एग्जाम में क्या यूं ही प्रेशर में रहता है बच्चा, इतने सारे सब्जेक्ट रहते हैं वो, और देखता है यार इजी क्वेश्चन है, दन दन करने लगता गया। दोस्तों दूसरी चीज हमने वो देखा था कि अगर हमसे गेन या लॉस पूछा जा रहा है और ये नहीं बताया है कि गेन या loss in terms of earnings calculate करना है या फिर गेन या loss in terms of market value calculate करना है, तो you have to take a reference from the previous point कि प्रीवियस पॉइंट में उन्होंने आखिर कौन सा वाला पोस्ट मर्जर डेटा कैलकुलेट करवाया है। अगर उन्होंने पोस्ट मर्जर ईपीएस पूछा है, हंड्रेड परसेंट कंफर्म है नेक्स्ट पॉइंट में आपको अर्निंग की टर्म में ही गेन निकालना। अगर उन्होंने अपने प्रीवियस पॉइंट में आपसे पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस पूछी, हंड्रेड परसेंट कंफर्म है नेक्स्ट पॉइंट में आपको मार्केट वैल्यू की टर्म्स में ही गेन या लॉस निकालना है। ठीक है, यहां पर एक और सवाल स्टूडेंट्स के मन में आता है, सर मान लीजिए कि क्वेश्चन में उन्होंने प्रीवियस पॉइंट कुछ पूछा ही नहीं, मतलब सीधे फर्स्ट पॉइंट में ही बोल दिया कैलकुलेट करो कि गेन या लॉस कितना है, तो मार्केट वैल्यू की टर्म्स में प्रोवाइडेड पी रेशियो की इंफॉर्मेशन दी है, क्योंकि अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो फिर सुपीरियर तो मार्केट वैल्यूज ही है, और अगर आप पीवी पीई रेशियो की इंफॉर्मेशन दे रहे हैं तो फिर हमें गेन या लॉस किसमें कैलकुलेट करना है, मार्केट वैल्यू में। समझ रहे क्या क्या सिचुएशन है, मतलब मैं नहीं चाहता आप एग्जाम में बैठे क्वेश्चन में और आप वहां बैठ के कंफ्यूज हो रहे हैं कि अब करना क्या है, यही सारी सिचुएशन देखभाल कर जाओ। ठीक है, सो लिख लेते हैं दोस्तों, थोड़ा सा लिखने में मेहनत रहेगी, लेकिन आपको तो बाद में तो लिखना तो एक ही बार है, बाद में तो बस आपको रीडिंग लगाना है, तो आपको क्या एग्जाम में क्लैरिटी ऑफ थॉट रहेगा। तो अगर क्वेश्चन साइलेंट हो कि गेन या लॉस किन टर्म्स में कैलकुलेट करना है, तो दो सिचुएशन आपके सामने बन सकती है। पहली सिचुएशन ये कि प्रीवियस पॉइंट में आईसीएआई ने क्या कुछ पूछा, पूछा हुआ है पोस्ट मर्जर डेटा के बारे में। So situation number one is question has asked us to calculate some kind of post-merger value in the previous point, और जैसा हमारे साथ हुआ था उस क्वेश्चन में, ठीक है। तो प्रीवियस पॉइंट में अगर क्वेश्चन ने हमसे कुछ तो पोस्ट मर्जर वैल्यू पूछी है, तो अब देख लो भाई कि क्वेश्चन ने क्या पोस्ट मर्जर वैल्यू पूछी है प्रीवियस पॉइंट में। If question has asked us to calculate post-merger EPS, तो फिर बात बिल्कुल साफ है, गेन या loss must be calculated in terms of earnings.
हम्म, लेकिन second situation, if question has asked us to calculate post merger market price in the previous point, so now it it's very clear कि वो लोग मार्केट वैल्यू की तरफ आपको ले जाना चाह रहे हैं। अब ये वाला पॉइंट लिख लिखवाने के बाद ना कभी कभी किसी स्टूडेंट के दिमाग में एक और आइडिया, सर मान लीजिए प्रीवियस पॉइंट में ना उन्होंने दोनों ही पूछ लिए, मतलब कैलकुलेट पोस्ट मर्जर ईपीएस भी और मार्केट वैल्यू भी, अब क्या करेंगे? तो अभी तक ऐसा हुआ नहीं। तो इन माय ओपिनियन अगर उन्होंने आपसे दोनों पूछ लिए हैं, राइट, तो फिर दोनों की टर्म्स में आपको गेन या लॉस कैलकुलेट कर देना चाहिए, राइट। और अगर कम मार्क्स का क्वेश्चन है तो फिर मार्केट वैल्यू की टर्म्स में कैलकुलेट कर देना चाहिए क्योंकि वो सुपीरियर। लेकिन अभी तक उन्होंने ऐसा करा नहीं क्योंकि वो थोड़ी सी फिर कंफ्यूजिंग सिचुएशन हो जाती है, ठीक है। तो वैसा उन्होंने करा नहीं है तो उसके लिए आप जरा भी चिंता ना करें, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट सिचुएशन जो आ सकती है, जो अभी तक आई भी है कई बार, वो ये है कि कोई प्रीवियस पॉइंट ही नहीं पूछा, बस क्वेश्चन लिखा और सीधे फर्स्ट पॉइंट ही पूछ लिया कैलकुलेट गेन या लॉस, और बोला ही नहीं कि अर्निंग्स के टर्म्स में कैलकुलेट करना है या मार्केट वैल्यू। तो बहुत सिंपल सी बात है दोस्तों, if there doesn't exist any such previous point, अगर ऐसा कोई प्रीवियस पॉइंट ही नहीं है, रेफरेंस पॉइंट ही नहीं है, तो बस सिंपल देख लो क्या क्वेश्चन ने पीई रेशियो की इंफॉर्मेशन दी है। अगर हाँ दी है तो फिर बात बिल्कुल साफ है, calculate gain loss in terms of market value. और अगर इंफॉर्मेशन ही नहीं दी है पी रेशो की, तो अब आप कर क्या लोगे? जब दिया ही नहीं ना उन्होंने पी रेशो, मार्केट प्राइस ही नहीं दिया है, तो बस फिर भी बात क्लियर है। जैसे जब मैं कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल वन दे रहा था आपको, तो मैं तो पी रेशो का जिक्र ही नहीं कर रहा था। So now there is no choice, simply calculate gain और लॉस इन टर्म्स ऑफ अर्निंग्स, ठीक है, है ना? ओके, एक बात समझ रहे हो, ये जो मैं यहाँ पे आपको लिखवा रहा हूँ ना, इसका ऑल्टरनेटिव तरीका मेरे पास कि बताकर और आगे बढ़ जाए, लेकिन बताई हुई बातें तीन महीने बाद तो पक्का हंड्रेड परसेंट याद ही नहीं रहेंगी, सब इस क्लास की फिजाओं में ही गुम हो जाएगा। जो लिखा हुआ है ना दोस्तों, बस वही साथ जाएगा। चलिए, तो ये था हमारा सेकेंड पॉइंट, है ना। थर्ड पॉइंट जो हमने डिस्कस करा था क्वेश्चंस करते वक्त, कि अगर क्वेश्चन हमें स्वैप रेशियो की इंफॉर्मेशन ना देवे और ये भी नहीं बताए कि स्वैप रेशियो कैसे कैलकुलेट करना है, कंप्लीटली साइलेंट हो स्वैप रेशियो के बारे में, तो डिफॉल्ट अजम्पशन है कि हम मार्केट प्राइसेस के बेसिस पर स्वैप रेशियो कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। So if question doesn't provide swap ratio and also doesn't provide the basis for calculation of swap ratio, then default assumption, और बहुत ही लॉजिकल सा assumption है, is to calculate swap ratio based on market price. ठीक है, और उसका लॉजिक बिल्कुल साफ है कि मार्केट प्राइस अपने आप में एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव नंबर है और शेयर का जो भाव होता है ना उसके अंदर सब कुछ होता है। मतलब कंपनी का अगर बाल भी बांका होता है कि इनकम टैक्स का नोटिस भी आया ना कंपनी को, तो सब शेयर प्राइस में रिफ्लेक्ट होता है, सब कुछ रिफ्लेक्ट होता है, राइट। तो reason being it's a very comprehensive number, it incorporates everything. चलिए एक और बात दोस्तों जो आपने मैंने डिस्कस करी थी कि अगर क्वेश्चन हमें नहीं बताता है कि मर्जर के बाद पीई रेशियो क्या रहने वाला है, तो डिफॉल्ट अजम्पशन होता है कि जो अक्वायरर का पीई रेशियो है वो आगे कंटिन्यू होगा, और ऐसा होगा कई बार एग्जाम में कि वो नहीं बताएंगे कि आगे क्या है पीई रेशियो, तो आपने सेम मान लेना है, ठीक है। If question doesn't provide as to what would be the post-merger PE ratio, then default assumption is that PE ratio of acquirer will remain maintained even after merger. Okay, अब एग्जाम में ना कभी-कभी ये लोग क्या करेंगे, गेन या लॉस सीधे-सीधे वर्ड नहीं लिखेंगे, घुमा के लिखेंगे चीजों को। तो मतलब या तो शराफत से बोल दे कैलकुलेट गेन और लॉस, पर उसकी बजाय ये लोग हो सकता है कुछ ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजीज यूज कर लें।
जिसका मीनिंग वही होगा कि करना क्या है, गेन या लॉस, राइट। तो वो ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजीज क्या है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, फिर लिखवा देता हूं। जैसे gain to acquirer, gain to acquirer, suppose करो I am the acquiring company, और अगर क्वेश्चन को आपसे पूछना है ना कैलकुलेट गेन टू अक्वायरर, तो उसकी बजाय वो ऑल्टरनेटिवली लिख सकते हैं calculate NPV from acquisition. NPV net present value, calculate NPV from acquisition. NPV यहां पे कैसे आ गई? तो दोस्तों कैपिटल बजटिंग में क्या होता था कि हम एक मशीन खरीदते थे, मशीन के लिए हम कुछ आउटफ्लो देते थे और फिर फ्यूचर में उससे हमें बहुत सारे कैश फ्लोज मिलते थे। हम उन सारे कैश फ्लोज की प्रेजेंट वैल्यू निकालते थे और देखते थे कि भाई हमें फ्यूचर में मिलना कितने वाला है और वो पाने के लिए आज हमें देना कितना पड़ रहा है, तो नेट नेट हमें कितना बच रहा है। तो ये जो Mergers & Acquisitions है ना, यहां पर भी आप एक तरीके से मशीन खरीदने के बजाय आप कंपनी खरीद रहे हो। भाई मशीन यूं हम खरीदते, एक मशीन खरीदते हैं तो हमने पूरी जितनी बहुत सारी मशीन लगी उसको हमने पूरी कंपनी खरीद ली, तो आप जो उसको पे कर रहे हो वो एक तरीके से आपका आउटफ्लो हो गया, लेकिन फ्यूचर में अब आपको वैल्यू मिलेगी और नेट नेट अगर आपको वैल्यू पॉजिटिव मिल रही है तो that is gain from acquisition. तो gain from acquisition is as good as NPV from acquisition and net present value of the acquisition, कि एक्विजिशन में जा कितना रहा है और आ कितना रहा है, नेट मुझे कितना फायदा हो रहा है, ठीक है। सो गेन फ्रॉम मर्जर का एक और नाम क्या होता है, गेन टू एक्वायरर का एक और ऑल्टरनेटिव टर्म क्या है, एनपीवी फ्रॉम एक्विजिशन, ठीक है, ओके। उसी तरीके से दोस्तों जो गेन टू टारगेट होता है, गेन टू टारगेट, उसके लिए एक ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजी होती है और जो ऐसे यूज करता है, मतलब मैं आपको इसका, अ, अभी क्वेश्चन भी आएगा अपने नोट्स में। उस अटेम्प्ट में मालूम है क्या हुआ था, उन्होंने वो ऑल्टरनेटिव टर्म यूज कर ली और वो ऑल्टरनेटिव टर्म थी calculate true cost of merger. क्या बोल दिया उन्होंने, calculate true cost of merger. Second point पूछा था, 5 मार्क का क्वेश्चन आया था, calculate true cost of merger. तो मालूम ही नहीं क्या होता। अच्छा मालूम ही नहीं तो आप कैलकुलेट ही नहीं कर पाओ, खत्म हो गया question. True cost of merger कुछ नहीं होता, ये जो गेन टू टारगेट होता है ना, उसको ऑल्टरनेटिव नाम होता है ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर। तो ये उतना मालूम होना चाहिए कि ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजी क्या, नहीं तो क्वेश्चन ही आंसर क्या करेंगे हम, ठीक है। समझते हैं आखिर इसे ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर क्यों कहते हैं, ठीक है। गेन टू टारगेट को क्या बोलते हैं, true cost of merger, right. Suppose करो हमने टारगेट कंपनी को 100 करोड़ रुपए देकर अक्वायर करा, 100 करोड़ रुपए दिए, टारगेट कंपनी हुई हमारी, राइट। तो 100 करोड़ is your cost of merger, 100 crore is your cost of merger, right. लेकिन 100 करोड़ देकर कुछ नहीं मिला बदले में, मिला मिला कम से कम 80-90 करोड़ की तो कंपनी होगी होगी, 80-90 करोड़ तो उसकी वर्थ यूं भी थी। सपोज करो 90 करोड़ उसकी वर्थ थी, पर 90 करोड़ वर्थ की कंपनी को 90 करोड़ में नहीं खरीद सकते हो।
उसको क्या फायदा? तो 90 करोड़ वर्थ की टारगेट कंपनी को खरीदने के लिए हमने कितने दिए? 100 crore. So 100 crore is your cost of merger, but the true cost is just 10 crore, क्योंकि 100 पे करके 90 वर्थ की तो कंपनी भी हमारे पास आ गई ना। तो true cost of merger is as good as gain to the target. उनको गेन 10 करोड़ का ही हुआ, उनको मिले 100, उनकी पहले वैल्यू थी 90, तो उनका जो गेन है, गेन टू टारगेट, जो इसका दूसरा नाम क्या है, true cost of merger. Is that clear? तो ये ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजीज है, है ना। ओके, आ, इसी तरीके से ये जो सिनर्जी वर्ड है, है ना, सिनर्जी क्या एक्वायरर की होती है, टारगेट की होती है, दोनों की मिलाकर होती है? दोनों की मिलाकर होती है, कंबाइंड होती है। इसलिए सिनर्जी वर्ड का एक और ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजी होता है, that is total gain from merger. Total gain from merger, ठीक है। चलिए, तो ये मैं आपको टर्मिनोलॉजीज लिखवा देता हूं। सबसे पहला है gain to acquire. So gain to acquirer is also known as NPV of acquisition, कि एक्विजिशन की नेट प्रेजेंट वैल्यू ना, फायदा कितना है, नेट फायदा कितना है एक्विजिशन से, that is gain to acquirer. Similarly, gain to target is also known as true cost of merger. अब दोस्तों ओरिजिनल टर्मिनोलॉजी तो यही थी ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर, लेकिन बोलचाल की भाषा में उन्होंने ट्रू वर्ड को भी इग्नोर कर दिया, यानी कभी उन्होंने ट्रू वर्ड को यूज करा, कभी उन्होंने ट्रू वर्ड को इग्नोर कर दिया। तो इसलिए हो सकता है एग्जाम में वो ट्रू वर्ड इग्नोर करते हुए बोल दे कि कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ मर्जर। तो हमारे सिलेबस में कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ मर्जर का भी यही मीनिंग होता है, how much is gain to target. जो उनका फायदा है वो हमारे लिए कॉस्ट ऑफ मर्जर है। Is that clear? ठीक है, ज्यादा आइडियल टर्मिनोलॉजी थी, होती कि ट्रू वर्ड यूज करो, लेकिन क्योंकि आईसीआई के जो पास क्वेश्चन है उसमें कभी-कभी उन्होंने ये भी यूज करा, इसलिए बता रहा हूं, ठीक है। सो कॉस्ट ऑफ मर्जर बोले या ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर बोले, it simply means how much is the gain to target. जो उनका फायदा है वो हमारे लिए कॉस्ट है, ठीक है। फिर इसके बाद सिनर्जी।
So synergy is also known as total gain from merger. आप कायदे से तो उन्हें टोटल वर्ड यूज करना चाहिए, बट उन्होंने कभी-कभी टोटल वर्ड इग्नोर करके गेन फ्रॉम मर्जर वर्ड भी यूज कर लिया, where gain from merger would again mean total gain from merger. ठीक है, इसके बाद मैक्सिमम स्वैप रेशियो। तो मैक्सिमम स्वैप रेशियो को वो अदर वे राउंड ऐसा भी लिख सकते हैं, maximum exchange ratio acquirer can offer without dilution of EPS या फिर मार्केट प्राइस। तो घबराने के विदाउट डाइल्यूशन ऑफ, यहाँ पे कोई हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं आ जाएगा अभी। नाइनटीन, 19 है ना शायद ईपीएस वाला, 18 है क्या, 20 है, ओके हाँ, तो एएस 20। तो, अ, dilution, without dilution of word use कर ले तो उसका जनरल मीनिंग क्या है कि कोई नुकसान नहीं होना चाहिए और उसके बिना हम, बिना हमारा नुकसान करें हम मैक्सिमम कितना ऑफर कर सकते हैं, राइट। तो वैसी ऑल्टरनेटिव टर्मिनोलॉजी भी यूज कर सकते हैं, कोई घबराने वाली बात नहीं यार, कोई घबराने वाली बात नहीं। Maximum exchange ratio acquirer can offer without dilution of EPS और मार्केट प्राइस, है ना। अगर उन्होंने बोला विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस तो हम हमारा ईपीएस सेम रख लेंगे कि जो हम पहले कमाते थे वो अब हम कमा रहे हैं, अब देख लो हम उन्हें कितने क्या शेयर दे सकते हैं, सो ऑन। अगर उन्होंने बोला without dilution of market price तो हम बोल देंगे जो हमारी पहले मार्केट प्राइस वही मर्जर के बाद की मार्केट प्राइस सेट कर देते हैं। Is that clear? Okay, ये हो गया हमारा फिफ्थ पॉइंट, है ना। Now let us move on to point number 6। Point number 6 में टर्मिनोलॉजी की हम यहां पर बात कर रहे हैं, that is value of acquisition.
यानी ऐसा पूछा हुआ आईसीआई ने, क्वेश्चन दिया और उसमें एक पॉइंट पूछ लिया, calculate value of acquisition, calculate value of acquisition, calculate value of acquisition. यानी अपन एक काम करते हैं ना, हम हमने यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल लिखे रखे हैं, तो ये जो कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल नंबर टू है वो मैं आपके सामने फ्लैश कर देता हूं, है ना। ओके, और यहां पर सपोज करो कि जो हमारा स्वैप रेशियो है वो है point four is to one, है ना। और अब क्वेश्चन ने आपसे पूछ लिया calculate value of acquisition, calculate value of acquisition. बहुत सिंपल सा मीनिंग है वैल्यू ऑफ एक्विजिशन का कि मिकी कंपनी, देखो वैल्यू ऑफ एक्विजिशन यानी कि किसकी नजरों से पूछा गया होगा, मिकी या Donald? Mickey acquirer, value of acquisition, है ना। तो सबसे पहले देखेंगे कि मिकी कंपनी एक्विजिशन के पहले आखिर कितने वर्थ की थी। तो मिकी कंपनी एक्विजिशन के पहले कितने वर्थ की थी सभी को मालूम है, दस लाख, ठीक है। और जब इनका मर्जर हो गया, ये बन गए मिकी डोनाल्ड्स, तभी ये कंपनी कितने की हो गई, चौदह lakh, fourteen lakhs. Calculate value of acquisition, how much is the value of acquisition, four lakhs. Is that clear? तो वैल्यू ऑफ एक्विजिशन का मतलब होता है combined value after acquisition minus standalone value before acquisition, that is called as value of acquisition. But terminology है ना, इसमें कोई अभी कॉन्सेप्ट नहीं चल रहा है, टर्मिनोलॉजी हम जान रहे हैं, ठीक है। तो लिख लेते हैं हम वैल्यू ऑफ एक्विजिशन, है ना। सो वैल्यू ऑफ एक्विजिशन का फॉर्मूला होगा post merger market cap of merged firm, और उसमें से हम घटा देंगे, लेस कर देंगे pre merger market cap of acquirer, है ना। अब इसे अगर हम सिंबॉलिकली इस फॉर्मूले को लिखना चाहे तो ऐसा लिख सकते हैं, V A T minus माइनस क्या, वी ए। ये तो आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा होगा ना, वी से हम वैल्यू ऑफ फर्म को डिनोट करते हैं ना, वो था ना chapter capital structure theories. We से हम वैल्यू को डिनोट करते हैं, तो वैल्यू और एटी यानी एक्वायरर टारगेट कंबाइंड की क्या वैल्यू है माइनस एक्वायरर की स्टैंड अलोन वैल्यू क्या थी, ठीक है। तो अगर हम यहां पर थोड़ा सा डेटा भी फिट कर लेते हैं, हमारे केस में 14 लाख है वैल्यू एक्विजिशन के बाद, और एक्विजिशन के पहले वैल्यू थी 10 लैक्स, तो 4 lakh rupees is the value of acquisition, है ना। ये हमने डेटा ले लिया है फ्रॉम एग्जाम्पल नंबर 2, है ना, ताकि आपको एक नंबर से चीजें कनेक्ट हो जाती है ना। 4 lakh is the value of acquisition, ठीक है। अब एक और टर्मिनोलॉजी होती है यहां पर, and that is value of original share holders. Value of original share holders, है ना। यहां पर value of original share holders का मीनिंग समझना क्या है, टर्मिनोलॉजीज हम समझ रहे हैं, ठीक है। तो क्लास को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। सपोज आप लोग हैं एक्वायरर और वो लोग जो उधर बैठे हैं वो सब हैं कौन, टारगेट, है ना। आप लोग हैं मिकी कंपनी, वो लोग हैं डोनाल्ड कंपनी। आप लोगों की अभी वर्थ है 10 लाख, उन लोगों की अभी वर्थ है 3,20,000, राइट। दोनों कंबाइन हो जाते हैं तो कंबाइंड वर्थ होती है 14 लाख रुपीस, ठीक है, ओके। मिकी कंपनी और डोनाल्ड कंपनी अगर मर्ज हो गए, है ना, तो कंबाइंड वर्थ तो 14 लाख रुपीस आएगी। एग्जाम्पल नंबर सारे याद है ना आपको, हाँ। कंबाइंड वर्थ तो 14 लाख रुपीस आएगी, लेकिन क्या ये जो कंबाइंड वर्थ है ये ओरिजिनल शेयर होल्डर्स ने ब्रिंग इन करी है या ओरिजिनल शेयर होल्डर्स ने जो वर्थ ब्रिंग इन करी है वो 10 लाख प्लस 3 लाख 20,000 यानी 13 लाख 20,000 ही वो वर्थ है जो ओरिजिनल शेयर होल्डर्स लेकर आए हैं, वो तो मर्ज होने की वजह से एक्स्ट्रा वर्थ और क्रिएट हो गई। यस। तो जब आईसीएआई ऐसा वर्ड यूज कर ले, क्या value of original shareholders, so they meant to say how much is the worth brought in by the original shareholders. हमारे केस में आंसर आएगा 13,20,000 is the value of original shareholders. इसके ऊपर का तो सिनर्जेटिक गेन है, ठीक है। यानी can I say value of original shareholders is simply pre merger value of acquirer plus Pre merger value of target, that is called as value of original share holders. क्या क्लियर है सबको? ओके। अगर दोस्तों मुझे value of original share holders per share पूछा जाए, क्या पूछ लिया जाए? Value of original share holders per share, तो thirteen lakh twenty thousand is the total worth that has been brought in divided by total number of shares outstanding, तेरह हजार दो सौ, थर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड सपोज, है ना। तो सौ रुपए, hundred rupees is the value of original share holders per share, ठीक है। ओके, लिखते हैं इसको। ये कोई बहुत ऐसी लॉजिकल टर्मिनोलॉजीज नहीं है, बट आईसीएआई ने अभी पिछले एक दो अटेम्प्ट पहले ही इस पर ना क्वेश्चन पूछ लिया, calculate value of original share holders. अभी नहीं मालूम है तो कुछ नहीं हो सकता एग्जाम में बैठकर terminology. So it means market capitalisation as if there is no synergy in market value, कि कितना मार्केट कैप आएगा एज्यूमिंग कि कोई सिनर्जी नहीं है मार्केट वैल्यू में। तो अगर हमसे पूछा जा रहा है how much is the value per share of original share holders, तो देखना उसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या बनेगा। Pre merger market cap of acquirer plus pre merger market cap of target, यानी क्या हमने सिनर्जी जोड़ी नहीं जोड़ी। और अगर क्वेश्चन में दी भी होना तो भी जोड़नी नहीं है, क्योंकि वो ओरिजिनल शेयर होल्डर्स की वैल्यू पूछ रहे हैं और उनके पास थोड़ी ना थी सिनर्जी, वो तो मिलने के बाद बनी synergy. Hence don't consider synergy even if it exists.
ठीक है, हाँ हम ये कैलकुलेशन कर रहे थे वैल्यू पर शेयर, तो बस अब simple divided by N plus वही डेल्टा एन, यानी कि उसकी वजह लिख देता हूं total number of shares outstanding after merger, वही एन प्लस डेल्टा एन। हाँ जी, ये आ जाती है value of original share, value per share of original share holders. अगर वो हमसे पूछें calculate value of original share holders in total for each of the firm, value of original share holders calculate करना है हमें in total for each of the firm, यानी एक्वायरर के लिए भी और टारगेट के लिए भी। तो मालूम है सिंपल सा फॉर्मूला क्या बनेगा, ये जो जस्ट अभी अभी आपने निकाली ना वैल्यू पर शेयर इनटू उनके कितने नंबर ऑफ शेयर्स हैं, है ना। अक्वायरर के केस में टेन थाउजेंड शेयर से मल्टीप्लाई कर देंगे, टारगेट के केस में एट थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे इसको, या थर्टी टू हंड्रेड शेयर से, थर्टी टू हंड्रेड शेयर से, क्योंकि ये जो वैल्यू निकल रही है पर शेयर, ये पर नया शेयर है, क्योंकि आपने डिवाइडेड बाय मर्जर के बाद वाले शेयर्स लिए, मर्जर के पहले वाले। So acquirer firm share holders में ये आ जाएगा number of shares of acquirer multiplied by value per share as calculated above. Similarly, target firm के शेयर होल्डर्स के लिए भी ऐसा ही कैलकुलेशन होगा। बस हाँ, आप तो जानते ही हो, टारगेट के केस में number of shares of target नहीं आएगा, number of shares issued to target आ जाएगा, multiplied by again value per share as calculated above. ठीक है, क्लियर हो रही चीजें, है ना? ओके, अभी इसके आगे और भी आएंगे पॉइंट्स टू रिमेंबर, है ना, वो हम जैसे जैसे क्वेश्चन करते जाएंगे कुछ लर्निंग हमारी बनती जाएगी, वो हम यहाँ पर अपडेट करते चले जाएंगे, ठीक है। अल्टीमेटली कॉन्सेप्ट कॉपी एक ऐसा टूल होना चाहिए हमारे पास कि अगर हमने एएफएम की कॉन्सेप्ट कॉपी रिवाइज कर ली ना, सब रिवाइज हो गया, ठीक है, वैसा। चलिए दोस्तों अब अपन आते हैं वापस से स्विच कर रहे हैं, हम क्वेश्चंस पर आ रहे हैं, ठीक है। हम्म, तो क्वेश्चन नंबर 3 तक हमने कर लिया था। Now let us move on to our next question, question number 4। Question number 4 comes from study material. P Limited is considering takeover of R Limited by the exchange of 4 new shares in P for every 5 shares in R. Number दोस्तों कौन किसको खरीदना चाह रहा है? P Limited acquirer है क्या और R Limited target है, राइट? P plus R. और यहां पर देखिए आप एक्सचेंज रेशियो क्या है, by the exchange of 4 new shares in P for every 5 shares in R, four is to five, point eight. उनको उनके 5 के बदले में इधर के 4 मिलेंगे, यानी पॉइंट एट आता है यहां पर स्वैप रेशियो, ठीक है। The relevant financial details of two companies prior to merger announcement are as follows, right? इन्होंने P का कॉलम पहले दिया है, एक्वायरर का कॉलम पहले दिया है, राइट? क्या इन्होंने हमें ये प्रॉफिट्स प्रॉफिट्स दे रखे हैं क्या? करोड़ों में बातें हो रही दोस्तों, ध्यान देवें। नंबर ऑफ शेयर्स भी लिखे हैं क्या? ओके, तो आप मुझे ईपीएस बताइए कितना आ जाएगा ईपीएस? पॉइंट फोर आ रहा है ना, क्यों 15 डिवाइडेड बाय 25 तो पॉइंट सिक्स। ये क्या लिखा है? प्रॉफिट बिफोर टैक्स। और ईपीएस निकालते हुए क्या लेते हैं? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ठीक है। टैक्स रेट कितनी परसेंट है? 30%। हाँ, वो छोटी छोटी सी मिस्टेक एग्जाम में पॉसिबल है, you have to pay attention कि ये क्या है बिफोर टैक्स, राइट। सो 15 में से आप 30% टैक्स पहले हटा देंगे तो 10.5 बचेगा, divided by 25 and you get the answer 0.42, ठीक है। फिर उसी तरीके से तो आर के लिए भी हो जाएगा वक्त आने पर। क्या पीई रेशियो भी दे रखा है, तो अगर ईपीएस हमारे पास आ गया, पीई रेशियो हमारे पास है, यानी हम मार्केट प्राइस भी निकाल लेंगे, राइट। अब क्या टिकेगा दोस्तों क्वेश्चन हमारे आगे, जब इतना सही डेटा दिया और ये डेटा के तो अब हम बाजीगर हो गए हैं। चलिए, you are required to determine market value of both the companies. हमें दोनों कंपनी की मार्केट वैल्यू निकालनी, इतना आसान है कि मैं क्या बताऊं। या तो आपने वो ईपीएस निकाल लिया था, उसको इनटू पीई रेशियो कर दोगे तो मार्केट प्राइस निकल जाएगी, और मार्केट प्राइस को इनटू नंबर ऑफ शेयर्स कर दोगे तो मार्केट वैल्यू निकल जाएगी। एक तरीका ये। दूसरा तरीका है कि ये जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ रहा है इसको क्या कर दो, आफ्टर टैक्स। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना हो जाएगा, 10.5 करोड़, और इस प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को सीधे ही इंटू क्या कर दो, पीई रेशियो, तो भी आपकी मार्केट वैल्यू निकल जाएगी। Is that clear? In either case answer तो हमारा आ ही जाएगा, है ना। ओके, अब यहाँ पर अगेन ये जो मार्केट वैल्यू वर्ड होता है ना, ये इसको लेकर ना एकदम क्लैरिटी नहीं होती कि आईसीआई टोटल मार्केट वैल्यू पूछना चाह रहा है या फिर पर शेयर, इसलिए बेहतर अप्रोच होती है कि दोनों कैलकुलेट करके रख देंगे, ठीक है, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है ना, अब भी हो जाएगा। दूसरा उन्होंने क्या पूछा है, value of original share holder. देखो ये टर्म आई गई ना, value of original share holders, है ना, value of original share holder हमने पढ़ा था। हाँ, value of original share holders के लिए हम क्या करते हैं, दोनों कंपनी की ना प्री मर्जर वैल्यू लेते हैं और सीधे जोड़ देते हैं बिना सिनर्जी को कंसीडर करे। यानी यहाँ ऐसा मत करना कि अक्वायरर का पी रेशियो 12 है और टारगेट का 9 है तो मैं तो कंबाइंड अर्निंग पर 12 मानूँगा, वैसा कर लिया तो, तो सिनर्जी भी इंक्लूड कर ली, वैसा नहीं करना, राइट। इसकी मार्केट वैल्यू ले लेंगे, इसकी मार्केट वैल्यू ले लेंगे, सीधे जोड़ देंगे। अब ये जो विदाउट सिनर्जी मार्केट वैल्यू आएगी, ये आएगी value of original share holders in totality. अब इन्होंने अच्छा, अब इन्होंने कुछ बोला ही नहीं है, राइट, कि value of original share holders आपको कैसे निकालने। तो समझदारी इसमें होती है कि फिर टोटल में निकाल दी, उसको divide by number of shares करके पर शेयर भी निकाल दो, है ना। और फिर पर शेयर निकालने के बाद कितनी अक्वायरर को बिलोंग कर रही, कितनी टारगेट को बिलोंग कर रही, वो भी निकाल दो। बट उसमें एक प्रॉब्लम आएगी, इन्होंने स्वैप रेशियो नहीं दिया ना, अच्छा दिया तो है स्वैप रेशियो, तो निकल जाएगा वो तो, है ना। ओके, यानी ये भी पॉसिबल है कैलकुलेशन, ठीक है। ओके, तो एक एम्बिग्यूटी जो एग्जाम में रहने वाली है आपके ऊपर, वो ये रहने वाली कि वो एग्जैक्टली क्या पूछ रहे एकदम क्लैरिटी के साथ नहीं बोलते हैं, तो you have to be on safe side होकर जो जो उस टर्म से कनेक्टेड चीजें वो पॉसिबल सारा निकाल दो, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या पूछ रहे हैं, price per share after merger. Merger के बाद का आपसे प्राइस पर शेयर पूछा जा रहा है बस। अब मर्जर के बाद का जब प्राइस पूछेंगे तो अपन नॉर्मल पर आ गए, नॉर्मल पर आ गए यानी हम यहाँ पर इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ले लेंगे, यहाँ इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ले लेंगे, दोनों के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को कंबाइन कर लेंगे और मल्टीप्लाई बाय पी रेशियो, कौन सा, 12 अक्वायरर का। और उसके पीछे हमारा डिफॉल्ट असम्पशन क्या चल रहा है कि सेम रहेगा PE ratio and that's a default assumption. Is that clear? Okay, ऐसा करके हमें टोटल मार्केट कैप मिल जाएगा after merger divided by n plus delta n shares will get price per share. जैसे यहाँ उन्होंने क्लियर लिखा है पर शेयर, तो है पर शेयर ही निकालना है, ठीक है। कुछ सोच रहे हो सर पी रेशियो सेम क्यों रहेगा, तो तुम बता दो क्या रहेगा।
अगर फॉर्मूले के हिसाब से तो भी सेम आंसर है पी रेशियो भी नाइन टू है।
अगर हम फॉर्मूले के हिसाब से चले, कौन सा वाला फॉर्मूला?
अगर पोस्ट पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाल।
अगर हम पहले पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालने हैं, आंसर तो सेम ही आएगा। पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालने के लिए आप दोनों का अर्निंग्स आफ्टर टैक्स लोगे और divided by N plus delta N करोगे तो पोस्ट मर्जर ईपीएस आ जाएगा। अब ईपीएस को मल्टीप्लाई तो करना पड़ेगा ना पी रेशो से, तो डिफॉल्ट ही अजम्पशन होता है कि कुछ नहीं बोला है, क्वेश्चन साइलेंट है, तो पी रेशो किसका यूज हो जाएगा, एक्वायरर का, एंड वेरी लॉजिकल अजम्पशन, ठीक है, ओके। अब इसके बाद फोर्थ पॉइंट देखिए क्या पूछा है, effect on share price of both the company. हमें बताना है कि शेयर की प्राइसेस पर क्या इफेक्ट आएगा of both the company if directors of P limited expect their own pre merger PE ratio to be applied to combined earnings. यानी यहां पर ये जो डायरेक्टर्स हैं ये क्या बोल रहे हैं कि जो हमारा प्री मर्जर पीई रेशियो है वही अप्लाई होगा किस पर, कंबाइंड। ओ, तो अब यहां पर तो एक प्रॉब्लम आ गई। हम्म, नहीं समझे क्या प्रॉब्लम आ गई? प्रॉब्लम ही आ गई कि हमने थर्ड पॉइंट में एक डिफॉल्ट अजम्पशन लिया था कि पीई रेशियो सेम रहेगा और उसके हिसाब से हमने प्राइस पर शेयर निकाल ली थी कैसी, मर्जर के बाद वाली, और अब ये वापस से वही अजम्पशन रिपीट कर रहे हैं कि, अ, जो पी लिमिटेड के डायरेक्टर्स हैं वो कह रहे हैं कि जो हमारा पीई रेशियो रहेगा वही अप्लाई होगा किस पर, कंबाइंड अर्निंग्स पर, है ना। तो अब यहां पर डोंट यू थिंक कि अब डुप्लीकेशन हो रहा है, डुप्लीकेशन हो रहा है क्योंकि वही तो काम हम यहां पर भी कर रहे थे, राइट। बस यहां सिर्फ क्या निकाल ली थी, प्राइस निकाल ली थी, यहां क्या पूछ रहे, इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस, यानी वही वो गेन या लॉस, ठीक है। तो अब यहां पर थर्ड पॉइंट में ना एक एम्बिग्यूइटी आ जाती है। क्या आती है एम्बिग्यूइटी थर्ड पॉइंट में, कि वो पी रेशियो सेम वाला यहां पर अजम्पशन लेना है या नहीं लेना है, क्योंकि वो अजम्पशन अगर मतलब अगर यहां ऐसा नहीं बोलते, ये नहीं बोलते तो फिर कोई दिक्कत नहीं होती, यहां वो अजम्पशन लेते, बस यहां पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस निकालते और यहां गेन या लॉस निकाल लेते। लेकिन अब जब वो अजम्पशन का ही यहां पर बोल रहे हैं तो फिर हम यहां पर वो वाला अजम्पशन आखिर क्यों ले। तो यहां पर क्या करना ज्यादा सेंसिबल सा साउंड होता है कि सिनर्जी लो ही मत, दोनों कंपनीज का प्री मर्जर वैल्यू लो और कंबाइन कर दो। Is that clear? Okay. पर उस केस में फिर जो आंसर आएगा वो किसके बराबर आ जाएगा, सेकेंड वैल्यू ऑफ ओरिजिनल शेयर होल्डर, है ना। चलो तो अपन एक काम करते हैं, इसको करते जाते हैं, नंबर्स हमारे सामने आएंगे और फिर करते हैं, राइट। जो एम्बिगियस पॉइंट है इस क्वेश्चन में वो कौन सा है, वो है थर्ड पॉइंट, है ना। करते जाते हैं दोस्तों। चलिए तो, अ, बताएंगे यहाँ पर you are required to determine market value of both the company. हमें दोनों ही कंपनीज की क्या निकालनी है, मार्केट वैल्यू निकालनी है। तो उसके लिए लिखकर कर लें हम इस पॉइंट को। चलो तो सॉल्यूशंस कॉपी में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। हाँ जी, कैसे गाइड कर रहे हैं आप, कैसे करें? एक काम करते हैं यार, पहले एक वर्किंग नोट बनाकर, मतलब वर्किंग नोट जैसा बनाकर प्रॉफिट बिफोर टैक्स में से टैक्स माइनस करते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकाल लेते हैं, और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो आएगा उसको नंबर ऑफ शेयर्स से डिवाइड करके ईपीएस निकाल लेंगे और इनटू पी रेशो करके मार्केट प्राइस। इतना एक बेसिक कैलकुलेशंस हम कर लेते हैं क्योंकि वो कहीं ना कहीं काम में आने वाले सारे। जैसे आपको इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस भी निकालना है तो आपको प्री मर्जर मार्केट प्राइस तो लगेगी सही ना, ठीक है। तो एक वर्किंग हम यहाँ पर कर लेते हैं, फिर first second third fourth point करना शुरू करेंगे। तो क्या है दोनों कंपनीज के नाम, पी लिमिटेड और आर लिमिटेड, ठीक है। आप इसे वर्किंग नोट नंबर 1 कह सकते हो, ठीक है। सो, बताएंगे दोस्तों क्या लिखें, बताते चलो यार। प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना है, 15 एंड 13.5 करोड़, ठीक है। और अब इसको नंबर ऑफ शेयर से मत कर देना यार डिवाइड, ये क्या है, ये है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। हमें इसमें से पहले लेस करना पड़ेगा टैक्स, ठीक है, ओके। लेस करेंगे हम टैक्स 30%, 4.5 और कितना, 4.05, ठीक है। तो ये आ जाएगा यहाँ पर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, है ना। कितना आ जाता है दोस्तों प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, 9.45 ना। हाँ, अब क्या करेंगे, हाँ अब कर देंगे ना divided by N, right, number of shares. Hmm, 25 और 15, ये आता है EPS, earnings per share, 0.42, 0.63। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे पीई रेशियोज, कितना कितना दे रखा है, 12 और 9, तो ये आ जाएगा मार्केट प्राइस कितना, 5.04, 5.67, ठीक है। ये आ गए हमारे मार्केट प्राइसेस, है ना। मतलब ये तो अभी तक अपन ने वो वर्किंग का काम करा ताकि एक बेसिक डेटा आ जाए हमारे पास। अब 1 2 3 4 करके सॉल्व करते हैं, जिसमें फर्स्ट पॉइंट पूछा है market value of both the companies. तो फर्स्ट पॉइंट में हमें कैलकुलेट करना है market value of both the companies. Simple market value के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास मार्केट प्राइस तो है ही सही, इंटू इंटू नहीं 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 मार्केट प्राइस है ना, इंटू सीधे नंबर ऑफ शेयर्स, ठीक है, ये आ जाएगा market value of both the companies. अच्छा एक मिनट यार, हाँ अभी तो इस क्वेश्चन में अभी दो तीन चीजें जो क्लियर नहीं है। एक तो मार्केट वैल्यू में ये नहीं मालूम है कि पर शेयर पूछ रहे हैं या टोटल पूछ रहे हैं, एक वो तो है इसी, चलो उसको तो अपन डील कर लेंगे, पर शेयर लिख देंगे, टोटल लिख लेंगे। अभी तो एक और चक्कर है, हाँ जैसे कि आपने बिल्कुल सही पहचाना कि market value of both the company है, मतलब वो प्री मर्जर पूछ रहे हैं या फिर पोस्ट। वैसे क्योंकि ऑफ बोथ द कंपनी बोला है तो बोथ द कंपनी तो क्या ही होगा, प्री, नहीं प्री होगा ना, क्योंकि बोथ द कंपनी का नॉर्मली मीनिंग क्या होगा, दोनों का बताना है, तो दोनों का तो अलग अलग ही बताया जा, जा सकेगा, राइट, है ना, ओके ठीक है। और वो तो सिंपल, अगर हमें दोनों को कंबाइन भी करना है तो दोनों का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कंबाइन कर कर पी रेशियो हम अप्लाई कर देंगे, राइट। चलो तो अपन यहाँ पर प्री मर्जर यानी बिफोर मर्जर वाला कैलकुलेट करते हैं। Market value of both the company हम कैलकुलेट कर रहे हैं कैसी, बिफोर मर्जर, ठीक है। ये तो बहुत आसान है। पी लिमिटेड के लिए हम क्या करेंगे, 5.04 ले लेंगे और इनटू नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, 25, 25 करोड़ शेयर्स, 126 करोड़। और अब यहीं पर ही आप लिख दीजिए पर शेयर और रुपीज 5.04 पर शेयर, है ना। हालांकि उस 5.04 से ही तो हमने टोटल निकाला है, बट क्या रहता है मार्किंग स्कीम में वो लोग चेकिंग करते वक्त, आपको तो खैर सब मालूम ही, आप इंटर सब पास हो तो लकीर के फकीर बन जाते हैं, तो इसलिए अपने को to be on safe side लिख देना पड़ेगा, है ना। और इधर आर लिमिटेड में क्या आ जाएगा, 5.67 इंटू 15 करोड़ शेयर्स, 85.05 करोड़ और वी कैन से 5.67 पर शेयर, ठीक है। हाँ जी, ये हमने इनकी मार्केट वैल्यूज निकाल ली, कैसी, बिफोर मर्जर वाली, है ना। ओके, अब आईसीएआई ने जो स्टडी मटेरियल में इसका सोल्यूशन दिया है ना, उसमें उन्होंने मार्केट वैल्यूज बिफोर मर्जर भी निकाल दी और कंबाइन करके भी निकाल दी। हालाँकि उसका कोई ऐसा सेंस बनता नहीं है, है ना। तो कभी-कभी ऐसा होगा, यानी मैं आपको पूरी एएफएम की बैच के लिए बता देता हूँ आगे तक के लिए, कि हम जब 100 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आईसीएआई के, तो उसमें से 95 क्वेश्चंस उनके एकदम लॉजिकली करेक्टली सॉल्व होंगे, 5 क्वेश्चंस के अंदर एम्बिग्यूइटी होंगी, यानी इन द सेंस वो पूछना क्या चाह रहे थे, कर क्या दिया। कभी-कभी वो पूछ क्या रहे हैं और उसका सोल्यूशन क्या होना चाहिए और उन्होंने क्या कर दिया। मतलब आईसी, ये आपको मालूम ही होगा ना कि आईसीएआई के 100% ऑफ द क्वेश्चन वो करेक्टली सॉल्व नहीं करते सजेस्टेड आंसर में, ये मालूम है नहीं है, है ना, ये मालूम है, राइट। तो एसएफएम के अंदर, एएफएम के अंदर ऐसा होगा, 100 में से 95 क्वेश्चन एकदम उनके करेक्ट होंगे, 5 क्वेश्चंस के अंदर there will be an element of ambiguity. तो मैं आपको ना क्वेश्चन टू क्वेश्चन बताता जाऊँगा कि उस क्वेश्चन में हमें एग्जाम में आए तो क्या करना है, जिसमें मैं आधी बार रिकमेंड करूँगा कि करेक्ट ही करना है अपने को, भले उन्होंने गलत करा है। आधी बार ये रिकमेंड करूँगा कि उन्होंने जैसा किया है ना वैसा का वैसा ही सॉल्व कर दो, है ना। और वो मैं एक्सप्लेन भी करता जाऊँगा क्यों, तो आपकी थॉट बन जाएगी कि कब क्या करना है, ठीक है। तो अभी के लिए दोस्तों उन्होंने market value of both the company पूछा है, बट यहाँ पर बोथ द कंपनी का इंप्लाइड मीनिंग होता है कि आपको इंडिविजुअल और बिफोर मर्जर ही कैलकुलेट करनी, तो ऐसे पोस्ट मर्जर डेटा की कोई जरूरत यहाँ पर नहीं है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट पर आते हैं। सेकेंड पॉइंट में हमसे क्या पूछ रहे हैं ये लोग, value of original share holders. Okay, तो value of original share holders के लिए थोड़ा गाइड करें दोस्तों। फॉर्मूला कुछ लिखा था क्या हमने? वो दोनों का जो प्री मर्जर मार्केट कैप है वो विदाउट सिनर्जी आप जोड़ दो, divided by N plus delta N, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा value of original share holder पर शेयर, है ना।
चलिए, तो pre merger market value of acquirer plus pre merger market value of target divided by N plus delta N भी लिख सकते हो, नहीं तो ये भी लिख सकते हैं total number of shares outstanding after merger. एक ही बात है, कोई दिक्कत वाली हो। हाँ जी, तो इनकी प्री मर्जर वैल्यू कितनी है? 126 और इनकी है 85.05 करोड़ डिवाइडेड बाय एक्वायरर के नंबर ऑफ शेयर्स हैं 25 करोड़ प्लस टारगेट के हैं तो 15 करोड़, लेकिन 5 के बदले में 4 है, यानी 4 बाय 5 है ना। तो हम इसको इंटू फोर बाय फाइव भी कर सकते हो, इंटू पॉइंट एट भी कर सकते हो, सब चलेगा, है ना। <clears throat> तो कितना आ जाता है वैल्यू पर शेयर? 5.70 के आगे 405 आ रहा है, है ना। तो आप इसे 5.70 भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। पर कैलकुलेटर में पूरा एक्यूरेट वाला नंबर रखना है ना। यहाँ पर लिखने में 5.70 लिख लो, अभी जो फर्दर कैलकुलेशन करेंगे उसमें 5.70405 जो आ रहा है वो वो यूज कर लेना। ये हमने निकाल दी value of original share holder कैसी पर शेयर, लेकिन क्योंकि क्वेश्चन में क्लियर नहीं है कि हमें क्या करना है तो हमें वो भी कर देना चाहिए। वो एक और क्या बोला था ना, total value of acquirer brought in by the acquirer and total value brought in by the target, ठीक है। तो हम यहां पर एक और कैलकुलेशन कर देंगे, value of P limited share holders, और एक और कैलकुलेशन कर देंगे value of R limited share holders. और ये बहुत आसान है। आपकी वैल्यू पर शेयर कितनी आ रही, 5.70 मल्टीप्लाई बाय पी लिमिटेड वाले कितने शेयर्स लेकर आए, 25 करोड़ शेयर्स। ये आंसर आता है 142.60, है ना, करोड़। ओके, और अब आप एक काम करना, वापस से डिवाइड बाय 25 करना तो आपको जो ओरिजिनल नंबर है वापस से पूरा पूरा आ जाएगा, मतलब कैलकुलेटर पे तो आपका वापस से एक और एक्यूरेट कैलकुलेशन चलेगा ना। हाँ, इनटू यहाँ पे 15 आएगा या 12? 12, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स इश्यूड से ही डिवाइड करके निकाला था तो इश्यूड से ही मल्टीप्लाई करके ओरिजिनल नंबर आएगा, ठीक है। तो यहां पर आएगा 12 करोड़ शेयर्स।
68.45। ओके, क्या क्लियर है सबको, है ना? और देखो आईसीआई ने भी उनका जो सोल्यूशन है ना उसमें उन्होंने यही करा है, ये देखो ना, उन्होंने वैल्यू पर शेयर भी निकाल दिया और बाद में उन्होंने वैल्यू दोनों का भी इंडिविजुअली निकाल दिया, क्योंकि मालूम नहीं ना पर शेयर करना है टोटल, तो दोनों कर देने का अपने को, ठीक है, ओके। अब इसके बाद मेन तो दोस्तों चक्कर यहाँ पर है कि अब ये जो प्राइस पर शेयर है और इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस, इसका क्या करेंगे। स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है दोस्तों, एज इट इज एग्जाम में प्रिंट हो सकता है, वही होगा आपके साथ इंटरमीडिएट में, ऐसा कई बार एसएम का सीधे सीधे क्वेश्चन आ गया। आप एग्जाम में बैठे हो, आठ मार्क का क्वेश्चन चल रहा है, थर्ड पॉइंट में एक एम्बिग्यूइटी कि भाई चाह क्या रहे, फोर्थ पॉइंट हमें क्लियर है, फोर्थ तो कर ही लेंगे अभी। हाँ, आप लोग अपना अपना मन बना लो अगले दस सेकंड में कि ये जो price per share after merger आपको निकालनी है वो कौन सी वाली आप निकालोगे। क्या इग्नोरिंग सिनर्जी निकालोगे? तो फिर उस केस में इसका answer same as value of original share holder जो पर शेयर आया था वही आ जाएगा। और या फिर आप पीई रेशियो सेम मानकर निकाल लोगे तो फिर उस केस में क्या होगा कि जो यहाँ बोल रहे हैं वो चीज हम एक्चुअली ऑलरेडी पहले ही कर चुके हैं होंगे, पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस निकल चुकी होंगी, यहाँ सिर्फ डिफरेंस निकालना रहेगा। दस सेकंड आपके पास है, आप अपना मन बना लो, तो मालूम चलेगा मुझे कि आपका जजमेंट उनसे कितना क्लोजली मैच होता है। थर्ड पॉइंट में देखो डुप्लीकेशन तो है, या तो वो सेकंड से मैच होगा या फिर वो थर्ड फोर्थ से जाकर मैच होगा, किधर तो उसको मैच होना ही पड़ेगा। हाँ जी, आपने अपना मन बना लिया, सेकंड से मैच करवा रहे हो या फोर्थ से? फोर्थ से, है ना, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का ये और वो करेक्ट भी है, क्योंकि थर्ड का डेटा हमें फोर्थ करने में ना सपोर्ट कर देगा, और फोर्थ में उन्होंने वैसे भी पोस्ट मर्जर प्राइस नहीं पूछा है, effect on share price. So we will assume कि एक तरीके से थर्ड पॉइंट वो बीच का इंटरमीडिएट पॉइंट है जो हमें फोर्थ तक लेकर जा रहा है, और आईसीआई ने भी इसको ऐसे ही सॉल्व किया है। हालाँकि मेरी ओपिनियन में तो थर्ड पूछना ही नहीं था, जब बच्चा फोर्थ करता तो वो ऑटोमेटिकली थर्ड वाला आंसर तो उसको निकालना ही पड़ता, उसी के रास्ते से तो उससे फोर्थ भी होता, बट क्योंकि अब उनसे थोड़े से फ्रेमिंग एरर होते हैं क्वेश्चंस में, तो हमें उससे डील करना पड़ेगा exam, right, and you have dealt it correctly, क्योंकि कुछ तो होना ही था डुप्लीकेशन, तो ये वाला डुप्लीकेशन हो रहा है, है ना। ओके, तो हम आते हैं दोस्तों यहाँ पर और करते हैं थर्ड पॉइंट। सो हम यहाँ पर अज्यूम कर रहे हैं, it has been assumed कायदे से पता है मुझे लगता है कि बहुत बड़ा टाइपो एरर है उनसे, ये जो होना चाहिए ना ये यहाँ होना चाहिए था, तो बिल्कुल सही साट काम होता क्वेश्चन में, बट ठीक है क्या करें। It has been assumed that P ratio of P Limited will be maintained after merger. हम्म, तो कैसे करेंगे अब बताइए। अ, दो तीन तरीके, या तो अर्निंग को कंबाइन कर दो और सीधे इनटू पी कर दो तो मार्केट कैप निकल जाएगा और divided by number of shares, और या फिर पहले पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाल लो और इनटू पी रेशियो, कैसे भी कर लो आंसर सेम आएगा। तो हम एक काम करते हैं, पहले, आ, ऐसा करते हैं, पहले निकाल लेते हैं कंबाइंड अर्निंग्स। तो कंबाइंड अर्निंग्स में ना वो दोनों जोड़ देंगे, वहां पर अपन ने बनाया था ना ऊपर 10.54 9.45 है ना, ये आता है ट्वेंटी पॉइंट नहीं 19.95 करोड़। ये आ गई है कंबाइंड अर्निंग्स, ठीक है। अब इस कंबाइंड अर्निंग्स को डिवाइड कर देते हैं। हाँ ठीक है, चलो पहले मल्टीप्लाई वो, वो वाला कर लो, मतलब मल्टीप्लाई करवा रहे हो, मतलब पहले पोस्ट मर्जर मार्केट कैप वाले रास्ते से जाना चाह रहे हो, कैसे भी जा सकते हैं, दोनों तरीके इक्वली गुड है। तो अब हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे पीई रेशियो से, कितना लिख लेंगे पीई रेशियो, 12 टाइम्स। तो ये आ जाएगा पोस्ट मर्जर मार्केट कैप, हाँ जी कितना, 239.4 करोड़। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे, नंबर ऑफ शेयर्स 37, ठीक है। तो ये आ जाएगी पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस, है ना, six point four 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 seven, six point four seven आ जाएगी पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस, ठीक है।
चलिए, और ये थर्ड पॉइंट कंप्लीट हो गया post merger market price. Alternatively क्या कर सकते थे कि कंबाइंड अर्निंग को पहले डिवाइड करो, फिर मल्टी, वो तो मल्टीप्लाई डिवाइड किसी भी सीक्वेंस में कर लो, राइट। अब अपन आते हैं पॉइंट नंबर फोर्थ पर, है ना। तो पॉइंट नंबर फोर्थ पर हम हमारा स्टेटमेंट वाला स्टाइल लगा देते हैं यहाँ पर, ठीक है। स्टेटमेंट शोइंग इफेक्ट ऑन, उन्होंने क्या बोला है word effect on what, share price. अरे वाह, देखो कितना बढ़िया काम हो रहा है। उन्होंने बोला है इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस, तो अब आपको गेन या लॉस टोटल में निकालना है या फिर पर शेयर ही निकालना है? पर शेयर, इस दैट बस पर शेयर तक हमें जाना रहेगा, ठीक है। तो statement showing effect on share price, जिसमें यहां पर आ जाएगा पी लिमिटेड, यहां पर आ जाएगा आर लिमिटेड। तो यहां आ जाएगा पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस और यहां पर आ जाएगा adjusted market price. Post merger market price आएगी 6.47, है ना। Now let's compare it with pre merger market price जो हमने ऊपर वर्किंग नोट में कैलकुलेट कर ही दी थी, कित 5.04 और इधर कितनी 5.67, है ना। ओके, तो यहां तो आ रहा है 1.43, है ना, और इस तरफ एडजस्टेड मार्केट प्राइस निकालनी है ना, यानी ये जो 6.47 है इंटू फोर बाय फाइव, यानी वही इंटू पॉइंट एट है ना। ये तो अभी तक सीख गए ना आप एडजस्टेड वाला, तो 5.17, 5.17 के आगे क्या आ रहा है? ओ हो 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 हो, तो आप एग्जाम में ये गलती ना करें कि 176 आ रहा है तो सिर्फ 17 लिख दिया। 176 को अगर 2 डेसिमल पर राउंड ऑफ करना है तो ये करेक्ट करना पड़ेगा, नहीं करा तो इसके मार्क्स डिडक्ट हो सकते हैं, मतलब you are at a risk, ठीक है। तो आपको इसको 2 डेसिमल प्लेसेस पर लिखना है तो 5.18 लिखना पड़ेगा, है ना। या तो आप 5.176 लिख दो, वो चलेगा, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं, बट अगर 2 डेसिमल पर राउंडिंग ऑफ कर रहे हो तो 5.18 लिखना है, 5.17 लिखा है तो मार्क्स डिडक्ट हो सकते हैं, और वो सीधे 1 का 0 ही होता है। और दूसरी बात, राउंडिंग ऑफ करेक्टली इसलिए भी करना है क्योंकि आज की तारीख में जो लेटेस्ट क्वेश्चंस आते हैं ना आईसीएआई के, वो क्वेश्चन के अंदर स्पेसिफाई कर देते हैं कि you have to round off, round off the numbers up to 2 decimal, तो फिर उस केस में आपके राउंडिंग ऑफ करेक्ट ही होनी चाहिए, और फिर, फिर उस केस में 5.176 लिखने का कोई स्कोप नहीं है, ठीक है। ये आ रहा है दोस्तों फोर नाइन, और ये 0.49 आ रहा है माइनस में, ठीक है। तो ये आ रहा है गेन ऑब्लिक लॉस पर शेयर, ठीक है। अब दोस्तों एक और बात बस यहां पर आपको बताना चाहूंगा, वो ये है कि हमने इतना कर दिया, ये करेक्ट है बिल्कुल, है ना। यहाँ पे इंटू एन करने की जरूरत भी नहीं, क्योंकि क्वेश्चन ने बहुत क्लियरली बोला है इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस, ठीक है। बट एक और इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाह रहा हूं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो ये है कि इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस अभी आपने रुपीस टर्म्स में तो निकाल ही लिया है, यहां पर एक और स्कोप बनता है जो शायद आईसीएआई चाह रहा हो, लिखा नहीं हो बट चाह रहा हो, percentage, that what is the effect on share price in percentage terms, है ना। And they have did so, उन्होंने ऐसा किया हुआ है। मतलब ये देखो ना, उनका जो सोल्यूशन है उसमें उन लोगों ने 1.43 माइनस का 0.49 तो, तो निकाला ही निकाला है, बट उन्होंने ना परसेंटेज टर्म्स में भी आंसर लिखा है, ठीक है। तो जब भी वो पूछे कि how much is the effect, और उन्होंने नहीं बताया हो कि एब्सोल्यूट टर्म्स में निकालना है या फिर percentage terms, it is advisable कि आप दोनों निकाल दें, ठीक है। ये कुछ कुछ चीजें जो ना क्वेश्चन करते तो ही मालूम चलती है, ठीक है, ओके। सो यहां पर इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस को हम परसेंटेज टर्म्स में भी निकाल देते हैं, ठीक है। तो परसेंटेज टर्म्स में आप कैलकुलेशन कैसे कर देंगे, हालांकि आता ही आपको 1.43 का फायदा हो रहा है ऑन द बेस ऑफ 5.04, ठीक है, क्योंकि 5.04 अभी की प्राइस है जो इतने से बढ़ जाएगी। कितना परसेंट आ रहा है, 28.37%, ठीक है। और इस तरफ भी इस लॉस को एक्सप्रेस कर देंगे हम इन परसेंटेज टर्म्स, यानी कि माइनस का 0.49 डिवाइडेड बाय 5.67 है ना, अभी के भाव पे ही डिवाइड करेंगे ना कि इफेक्ट कितना आ रहा है, 8 पॉइंट, तो माइनस का आ रहा है 8.64, ठीक है, माइनस eight point six four percent ना। ये कुछ कुछ चीजें लिखे रहती है जो क्वेश्चन में नहीं होती है, और ना बच्चों के ना इस चक्कर में वो मार्क्स भी काट लेते हैं यार। जैसे 2 मार्क्स का उन्होंने पूछा इफेक्ट ऑन शेयर प्राइस, आपने सिर्फ रुपीस में निकाला तो आधा नंबर इसका आधा इसका दे देंगे और बोलेंगे आपने परसेंटेज में तो निकाला ही नहीं। तो ये चीजें ध्यान रखनी पड़ेगी कि जहां पर ड्यूअल इंटरप्रिटेशन की पॉसिबिलिटीज हैं तो दोनों हमें कर देना है। Is that clear? चलिए दोस्तों, ये हमने सफलतापूर्वक यहां पर क्वेश्चन नंबर 4 पूर्ण किया। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम हमारे अगले एपिसोड में।